हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त और आपका host for the session CA Sunil आपके सबके सामने आ गया हूं। तो जल्दी जल्दी आ जाओ। गुड गुड वाली afternoon, good afternoon, good afternoon, welcome welcome welcome. जल्दी जल्दी आ जाइए, जल्दी जल्दी आ जाइए जी, फटाफट से फटाफट से भाई, ज्यादा टाइम नहीं लगाना, जल्दी जल्दी आ जाना फटाफट फटाफट। Welcome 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 to the session. जल्दी जल्दी आ जाओ सारे के सारे बच्चे, जल्दी जल्दी आ रहे हैं सर, आ रहे हैं, आ रहे हैं। गुड गुड वाली आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून। आ जाओ सर, आ जाओ फटाफट से आ जाओ सर, जल्दी जल्दी आ जाओ। आ रहे हैं सारे बच्चे, मैं देख पा रहा हूं सबकी चैट। एकता, गोपाल, प्रज्ञा, मुक्ति, शालिनी, शिवम, यश, अरे बाबा रे सारे के सारे। बिल्कुल जतिन बेटा सबके चैट दिख रहे हैं, जतिन सबके चैट दिख रहे हैं। Good afternoon, good afternoon, good afternoon. हमारे यूट्यूब के बच्चे भी जुड़ चुके हैं। गुड आफ्टरनून एवरीवन, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आ जाओ जी, आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ, फटाफट से आ जाओ। हम फिर अपने आज के सेशन को आपके साथ एकदम बड़ा बड़ मस्त तरीके से स्टार्ट करें। आ गए जी, आ गए सारे बच्चे आ गए, बहुत बढ़िया। नमस्कार जी, नमस्कार, कैसे हैं आप? चलो आ जाओ। सर मेरे को पहचाना क्या? सबको पहचान लिया, टेंशन मत लो, है ना। हाँ सबको पहचान लिया मैंने सब कुछ। चलो आ रहे हैं, आ रहे हैं बेटा, धीरे धीरे बच्चे आ रहे हैं। चलो जी, good afternoon, good afternoon, good afternoon. हाँ जी बेटा, अब मैं थोड़ी सी पहले बातें कर लूं। हाँ, as a team, PW team, मैं पहले कुछ आपको बातें बताना चाहूंगा बेटा। There have been certain situation जो आपके साथ बताना जरूरी है, उसके बाद हम आपके साथ अभी का सेशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दो मिनट आपका मैं समय लूंगा, उसके बाद मैं अपना आज का सेशन स्टार्ट करूंगा, जिसमें मैं पहले कल का आपको रिवाइज करवाऊंगा, फिर आज का काम करेंगे, ठीक है। तो देखिए बेटा, आ, really really very hard to say, but बेटा नितिन सर के हैंड में बहुत ज्यादा इशू हो गया है। नितिन सर के हाथ में बेटा काफी ज्यादा राइट हैंड में इशू हो गया है, तो डॉक्टर ने उन्हें कंप्लीट रेस्ट के लिए बोला है फॉर the next ten days. उनको नेक्स्ट टेन डेज के बिल्कुल रेस्ट पर बोला है कि अगर वो लिखेंगे तो उससे उनका ज्यादा और ज्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ सकते हैं। अभी पिछले भी वो काफी टाइम से रेस्ट पर थे, बट उन्होंने कल की क्लास ली तो अनफॉर्चुनेटली जब उन्होंने क्लास ली उसके बाद उनको बहुत ज्यादा पेन हुआ और ये पता चला कि भाई उनके पे अभी हाथ में पूरा ठीक नहीं है, so it will take another ten days rest to get it well, okay, एकदम परफेक्ट। तो बेटा अब हम आपका नुकसान नहीं होने देंगे as a team, we will not be managing anything on your loss. तो आपके एंड पर कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए। उसके लिए हमने आप सबके लिए एक सिंपल सा स्ट्रैटेजी बनाया है, तो प्लीज लिसन टू that, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जब तक अभी नेक्स्ट वीक से, यानी कि फ्रॉम मंडे, तो अब हम मंडे से आपके साथ क्या करने वाले हैं, प्लीज आप पहले सुन लेना बेटा।
तो अब हम मंडे से कुछ शेड्यूल में थोड़ा सा परिवर्तन कर रहे हैं। परिवर्तन ये होगा कि सुबह आठ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक, यानी कि eight to nine thirty A M मैं आपके साथ एफएम का सेशन कंटिन्यू करूंगा बेटा। सबसे पहले तो हम आपके साथ एफएम लेंगे सुबह eight to nine thirty, then ten A M half an hour के गैप के बाद ten A M to twelve P M आपके पास अंकित सर अपना ऑडिट का क्लास लेंगे बच्चा। Ankit sir will be taking audit का सेशन एज यूजुअल जैसे अपने टाइम पर होता है, बट उनका टेन थर्टी की जगह बेटा टेन ओ क्लॉक हो जाएगा, है ना। और इसके अलावा फिर मैं आपके पास एक घंटे के गैप के बाद फिर जुड़ जाऊंगा वापस से एफएम के लिए। तो भाई मंडे टू नेक्स्ट सैटरडे तक अगले हफ्ते में नेक्स्ट वीक में हम एफएम की दो क्लास लेंगे और फिर उसके बाद थ्री थर्टी आपके पास आपकी फेवरेट एजुकेटर यानी कि सोनाली मैम आपके पास जुड़ जाएंगी और वो आपके साथ ई I S S M का सब्जेक्ट टेकअप करेंगी। तो बेटा ये हमने एक हफ्ते का आपका प्लानर बनाया है, है ना, ताकि आप बच्चों की पढ़ाई का बिल्कुल भी नुकसान ना हो। योर पढ़ाई should not get hampered to any problem. I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई है ना। आ, बच्चे कह रहे हैं सर दूसरे स्लॉट में Eco कर दो। बेटा Eco के लिए ना हम अलग से फ्लो बनाएंगे, वरना क्या होगा वो एक हफ्ते के बाद ना फ्लो ब्रेक हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने इंटेंशनली बेटा आपके पास एफएम रखा है, ठीक है। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गया। चलो I hope पहले यहां तक का मैटर सबको क्लियर है। चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ बेटा बच्चे कह रहे हैं Eco स्टार्ट कर दो, बच्चे कह रहे हैं आप फेवरेट हो, thank you so much, thank you बच्चों इतना प्यार देने के लिए, thank you so much, है ना। बट अभी के लिए हम एफएम ही कंटिन्यू करेंगे, तो अभी एफएम पे फोकस करेंगे, पहले एफएम कंप्लीट करके फिर हम उसके बाद Eco पर बढ़ेंगे, ठीक है। और बिलीव मी Eco में इतना मजा आएगा ना, जो आपको लॉजिक्स और सारी चीजें मिलेंगी ना, मतलब अलग लेवल की, है ना। आ, तो तो नितिन सर का पॉइंट प्लीज एक बार रिपीट कर दो। बेटा नितिन सर के हैंड में ना बहुत ज्यादा इश्यू हुए हैं, तो डॉक्टर ने उन्हें एडवाइस करा for ten days complete rest, वो अपने थंब से नहीं यूज कर सकते, ही कांट राइट। और एंड you know बेटा आपके पास जब आ, हम पढ़ाते हैं प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, तो बेटा वो थंब वाला जो इशू है वो राइटिंग का, उसके बिना हमारा काम नहीं होता है ना। तो that is the thing कि भाई वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है बच्चों। चलो I hope पहले यहां तक की बात समझ में आ गई है ना। चलो अब हम चलते हैं, चलते हैं बेटा आगे। तो अब मैं आपके साथ अपने सेशन को स्टार्ट करता हूं। I hope पहले यहां तक का सारा का सारा मैटर बेटा आपको एकदम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया है, ठीक है ना। चलो अब मैं आपके साथ आपका अपना आज का सेशन बेटा स्टार्ट करता हूं, ठीक है। चलो पहले हम ना एक बार जल्दी से क्विकली कल वाला रिवाइज कर लें, जल्दी से बेटा, क्विकली क्विकली फटाफट से एकदम फास्टली फास्टली। तो अब सबसे पहले हम कल के सेशन को एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं और फिर हम आपके साथ आज के टॉपिक को टेकअप करेंगे। तो आज हम सबसे पहले इंट्रोडक्शन के कुछ और पॉइंट्स को फोकस करेंगे। वंस that gets over फिर हम अपना अगला chapter that is cost of capital आपके साथ स्टार्ट करेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए, कल मैंने आपको बताया था बेटा एफएम का मतलब, तो बताना जरा एफएम का मतलब क्या था? सर एफएम का मतलब था इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ मनी। अगर शॉर्ट में बोलेंगे तो हमने पढ़ा था बेटा effective utilisation of financial resources. भाई जितने भी हमारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनका इफेक्टिव यूटिलाइजेशन करना। और ये यूटिलाइजेशन करने के लिए हमें क्या लेना पड़ेगा? हमें बेटा बहुत सारी डिसीजन मेकिंग करनी पड़ेगी। अब डिसीजन मेकिंग किस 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 प्रकार की थी? तो हमने बेटा इनको तीन पार्ट्स में बांटा था। सबसे पहला एक हमारे पास हो गया बेटा जिसको हमने बोला था इन्वेस्टमेंट डिसीजन, फिर दूसरा हमारे पास कौन सा था बेटा? दूसरा हमारे पास था फाइनेंसिंग डिसीजन, और तीसरा हमारे पास था हमारा डिविडेंड डिसीजन। तो हमारे पास ये तीन प्रकार के डिसीजन मेकिंग है जो हमने करना था। इन्वेस्टमेंट को हमने फर्दर क्लासिफाई करा था, फाइनेंसिंग को फर्दर और डिविडेंड को फर्दर। बस बेसिकली बेटा यहां से हमने दो मतलब निकाले थे कि भाई देखो आपको पैसा कहां से लाना है और उसका कैसे इस्तेमाल करना है, that is primarily the functions of financial management. Dividend तो रिजल्टेंट आएगा भाई, बिजनेस करेंगे पैसा कमाएंगे उस पर रिटर्न जनरेट करेंगे, वो तो देना ही देना है, बट डिविडेंड तो हमारा रिजल्टेंट हो गया। जो हमारा मेन स्टेप होगा या जो फोकस होगा वो किस पर है? इन्वेस्टमेंट और फाइनेंसिंग पर। बट डिविडेंड भी एक इंपॉर्टेंट फैसला है, वो हम जब चैप्टर पढ़ेंगे तो डिटेल में आपके साथ उसके बारे में भी बात करेंगे। I hope बेटा पहले यहां तक का पॉइंट क्लियर, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था भाई आखिरकार इसको हम करते क्या, मतलब इफेक्टिव यूटिलाइजेशन का मतलब क्या, या हमने पढ़ा था भाई हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या। तो मैंने आपको बताया था भाई ऑब्जेक्टिव्स हमारे पास दो टाइप के हमने क्लासिफाई करे थे। हमने कहा था भाई एक तो हो जाएगा आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन और एक आपके पास होता है बेटा वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। हमने ये दो पढ़े थे। फिर हमने ये भी पढ़ा था कि वेल्थ को हमने दो पार्ट्स में बांटा था, एक हमारे पास वेल्थ की फॉर्म में आता है बेटा डिविडेंड और एक हमारे पास आता है हमारा कैपिटल एप्रिसिएशन। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, शाबाश, सब बच्चों को याद आ रहा है, ये सबसे अच्छी बात है, बहुत बढ़िया। तो बेटा ये हमने आपके साथ कल कवर करा था। अब इसके अंदर हमने ये पढ़ा था कल तक जो मैंने बताया था, उसके आगे का आज हम टेकअप करेंगे आपके साथ। बेटा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन में हमने कहा था ये जनरली तब सूट करता है जब छोटा बिजनेस होता है, बिजनेस अपने ओनर खुद इन्वॉल्व है काम करने में, तो कोई टेंशन नहीं है। बट अगर ओनर इन्वॉल्व नहीं है काम करने में, then there are issues, जहां पर इश्यूज जनरेट हो सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि वहां पर बहुत सारे शेयर होल्डर्स हैं जिनसे बा-, बिना बात करे बीओडी बहुत सारे फैसले ले लेते हैं, तो वहां पर प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन में गलतियां हो सकती हैं। वहां पर शॉर्ट टर्म प्रॉफिट को ध्यान में रखते हुए रिस्की डिसीजंस लिए जा सकते हैं। वहां पर अभी के प्रॉफिट पे फोकस करा जा सकता है, लॉन्ग टर्म चीजों पे फोकस नहीं करा जाएगा, जिससे कि कंपनी की फ्यूचर की इमेज खराब हो सकती है। तो इस वजह से हमने क्या बोला भाई, profit maximisation is not suitable but wealth maximisation is a better objective, right. चलो अब हम दोस्तों एक काम करते हैं, जितना मैंने अभी तक पढ़ाया पहले एक बार इसको अपने नोट्स से गो थ्रू कर ले, जो हमारे pw के नोट्स हैं, जो आपको ई नोट्स मिलेंगे, हम एक बार उससे भी आपको गो थ्रू करवा देते हैं जो मैंने अभी तक की बातें बताई हैं। तो पहले एक बार हम नोट्स पे चलते हैं, ठीक है, और नोट्स के थ्रू आप कुछ कुछ चीजें अपने चैप्टर नंबर 1 की कवर करेंगे पहले, ठीक है, उसके अलावा फिर मैं आपको और चीजें साथ में बताऊंगा, ठीक है। चले चले नहीं सर रुक जाओ, पहले आप थोड़ा और समझा दो फिर नोट्स दिखाना। मैंने कहा चलो ठीक है ऐसा कर लेते हैं, पहले मैं थोड़ी सी और चीजें बता देता हूं फिर आपको नोट्स करवाएंगे, ठीक है। चलो ऑल राइट, अब दोस्तों जरा ध्यान से सुनना, यहां तक हमने कल कर लिया था ऑब्जेक्टिव्स के बाद। अब यहीं पर हमारा एक पॉइंट और आता है जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है इसी टॉपिक में, ठीक है। चलो अब जरा ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना बच्चों। देखो कल हमने पढ़ा था कि हमारे पास रिलायंस है बेटा, या मैं रिलायंस ना लेकर कोई भी अपना एक नाम ले लेते हैं, ठीक है। मान लो हमारे पास है कबीर सिंह प्राइवेट लिमिटेड, है ना, हमने एक कंपनी बनाई बेटा कबीर सिंह प्राइवेट लिमिटेड, चलो ठीक है। अब कबीर सिंह प्राइवेट लिमिटेड, या एक काम करते हैं थोड़ा और बड़ा नाम लेते हैं और बड़ी कंपनी बनाते हैं। चलो हमने लिख दिया चुन्नू मुन्नू लिमिटेड, ठीक है, ये हमारी कंपनी है बेटा चुन्नू मुन्नू लिमिटेड। ये जो चुन्नू मुन्नू लिमिटेड है ना, आपको पता है इसमें मालिक कौन है? आपको पता है मालिक कौन है? मालिक है आप। क्या पहले बेटा बात समझ में आ रही है? मालिक बना देते हैं आपको, आप सब इस कंपनी के बना देते हैं बेटा शेयर होल्डर। चलिए हम आपको बेटा इस कंपनी का क्या बना देते हैं, आपको इस कंपनी का हमने बना दिया शेयर होल्डर। शेयर होल्डर कौन है? ऑल स्टूडेंट्स, ठीक है। आप सब बच्चे इस कंपनी के मालिक बना दिए मैंने। और बताओ जी, इससे बढ़िया कुछ बढ़िया चीज मिलेगी? बताओ जरा। आपको पब्लिक कंपनी का शेयर होल्डर बना दिया मैंने बैठे बैठे, है ना। चलो अब जरा ध्यान से सुनो, है ना, अब जरा ध्यान से सुनो। अब हुआ क्या, आप सब शेयर होल्डर्स ने इस कंपनी का बेटा क्या असाइन कर दिया, एक बीओडी बना दिया आपने, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जो आपके बिहाफ पर डिसीजन मेकिंग करेगा। अब एक बात बताओ, क्या ये पॉसिबिलिटी है, इज देयर अ पॉसिबिलिटी कि ये जो दो लोग हैं, एक शेयर होल्डर और एक बीओडी, इन दोनों में कोई डिस्क्रिपेंसीज आ जाए या इन दोनों के थॉट प्रोसेस में डिफरेंसेस आ जाए कि भाई इन दोनों के थॉट प्रोसेस में क्या आ जाए, डिफरेंसेस आ जाए। डिफरेंसेस का मतलब भाई देखो, शेयर होल्डर तो ये चाहेगा, शेयर होल्डर तो ये चाहेगा कि भाई मेरा तो कैपिटल एप्रिशिएट हो, जबकि बीओडी हो सकता है ये करे कि भाई शॉर्ट टर्म बेसिस पर अभी प्रॉफिट बढ़ा देगा, जिसकी वजह से मतलब रिस्की डिसीजन मेकिंग कर लेगा, जिसकी वजह से कंपनी की इमेज बढ़ गई, प्राइस अभी तो बढ़ गया बट उसने लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस पे फोकस नहीं करा। क्या ऐसा पॉसिबल है? जल्दी से सोच के बताओ, क्या ऐसा हो सकता है क्या कि बीओडी और शेयर होल्डर्स के बीच में मतभेद हो जाए, दोनों के भाई अप्रोचेस में फर्क आ जाए, कोई कहेगा वेस्ट जाना है, वो कह रहा है ईस्ट जाना है, दोनों ही आपस में लड़ रहे हैं। जल्दी जल्दी से बताओ। हाँ सर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अब जरा यहीं पर सोचना, अब जरा यहीं पर सोचना बेटा, ये जो बीओडी है ये क्या कर रहा है जरा सोच के बताओ। ये बीओडी शेयर होल्डर के बेस पर फैसले ले रहा है, तो एक तरह से क्या मैं बोल सकता हूं, acting as agency of share holder. सोच के देखो, ये हमारे जितने प्यारे प्यारे बच्चे हैं उन सबके शेयर होल्डर्स के बेटा एज अ एजेंसी की तरह बिहेव कर रहा है। ये बताओ जरा, बताओ कि भाई शेयर होल्डर के बिहाफ पे डिसीजन मेकिंग कर रहा है, ये शेयर, शेयर होल्डर के बिहाफ पर एजेंसी की तरह एक्ट कर रहा है। यस और नो जल्दी से बताओ। यस सर बिल्कुल कर रहा है। अब मुझे बताओ, अगर इन दोनों में मतभेद होंगे तो बेटा इस वजह से कंपनी का क्या होगा, इस वजह से बेटा कंपनी का प्रॉब्लम्स आएंगे या कंपनी के नुकसान होगा? जल्दी से सोच के बताओ, कंपनी का नुकसान होगा या शेयर होल्डर्स का नुकसान होगा? यस सर बिल्कुल होगा। देखो बच्चे कह रहे हैं यस सर लॉस होगा। अब दोस्तों एक बात बताओ, अगर ये कंपनी को नुकसान होगा या कंपनी को लॉस होगा तो बेटा जरा सोच के बताओ, यहां पर कंपनी की कॉस्ट एक्स्ट्रा लग गई, नुकसान एक्स्ट्रा हो गया, तो बेटा इस प्रॉब्लम को या लॉस को हमने नाम क्या दिया? हमने इस प्रॉब्लम को नाम दिया एजेंसी कॉस्ट। क्या पहले बेटा वर्ड समझ में आया कैसे बना ये agency cost? Did you got the concept how the word come up as a agency cost आपके पास? बताओ जी जल्दी से बताओ सारे बच्चे फटाफट से, जल्दी से, मैं वेट कर रहा हूं, फटाफट से जवाब दीजिए मुझे, <coughs> जल्दी से जवाब दीजिए। बच्चे कह रहे हैं यस सर समझ में आया। अब बेटा ये एजेंसी कॉस्ट कई प्रकार का होता है, इसके अंदर भी देयर आर मल्टीपल वेज कि एजेंसी कॉस्ट बेटा कितने प्रकार का हो सकता है, कितने ऑप्शंस में हो सकता है, या इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। अब ये प्रॉब्लम्स कैसे कैसे हो सकती है एजेंसी कॉस्ट की? तो बेटा एजेंसी कॉस्ट में सबसे पहली जो कॉस्ट आती है उसको हम बोलते हैं हमारी मॉनिटरिंग कॉस्ट।
एक कॉस्ट आती है बेटा मॉनिटरिंग कॉस्ट। मॉनिटरिंग कॉस्ट का मतलब क्या होता है सर? मॉनिटरिंग कॉस्ट का मतलब होता है कि भाई शेयर होल्डर्स को एक चेक रखना पड़ेगा या पूरी कंपनी को मॉनिटर करते रहना पड़ेगा कि भाई ये सही से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, कहीं कोई डिफरेंसेस या नुकसान तो नहीं आ रहे हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, ये सब इनको वेरीफाई करना पड़ेगा। इसके अलावा हमारे पास अगली कॉस्ट आती है बेटा जिसे हम बोलते हैं बॉन्डिंग कॉस्ट। फिर तीसरी आती है हमारे पास अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जो हम यहां पर कर सकते हैं अपॉर्चुनिटी, जो भी डिसीजन मेकिंग हुआ उसकी वजह से। और चौथा आती है हमारी स्ट्रक्चरिंग कॉस्ट। तो ये चार प्रकार के नुकसान हैं जो हमारे पास जनरेट हो सकते हैं यहां पर। I hope पहले बेटा सारी की सारी बात समझ में आ गई। हाँ जी, जो बेटा नुकसान होगा या इस नुकसान को बचने के लिए जो हमें खर्चा करना है वो सब आपका यहां पर है। बेटा सुनो, आपको कुछ भी नोट नहीं करना, जितने बच्चे हमारे लाइव चैट में जुड़े हुए हैं, अ, हमारी ऐप पर, बेटा उन सबको मैं बता रहा हूं अभी कुछ भी नोट नहीं कर रहा, you don't have to note, ठीक है। ये नोट्स आपके अपलोड हो जाएंगे वहां पर आपकी ऐप पर। आपके ये नोट्स में जो आपको pw से अभी मिलेंगे सारे के सारे, उनमें सब कुछ गिवन है, you don't have to write anything अभी फॉर the timing, ठीक है। जब नोट करना होगा, हाँ सर ये नोट करना, मैं अपने आप आपको बताऊंगा, ठीक है। सो नोटिंग की अभी टेंशन मत लो, ठीक है बच्चों, क्लियर है? चलो ओके, ऑल राइट बेटा, सबको क्लियर है? चलो यूट्यूब वाले बच्चे जो अभी हमें फिलहाल के लिए देख रहे हैं, क्योंकि ये क्लास बेटा यूट्यूब पर भी जा रही है, वो बच्चे भी बेटा इसको नोट करना चाहे तो वो कर सकते हैं, ठीक है बच्चा। चलो all right all right all right, ठीक है, ऑल राइट। मयंक आप ये लिखना चाहते हो तो लिख लो बेटा, ये शॉर्ट एक समरी टाइप बन जाएगा आपका एजेंसी कॉस्ट का, गॉट it. चलो पहले यहां तक एजेंसी का पॉइंट भी समझ में आ गया, ओके। अब एक काम करते हैं, अब हम चलते हैं हमारे नोट्स पर। So let's move on to the PW notes जो हमने आपको, आ, pw की तरफ से आपको मिले हैं पूरे के पूरे। अब हम उन पर चलेंगे और उनसे एक बार सारे के सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। उनमें जो जो हमने, हमने दिया हुआ है आपको एक तरह से थियोरी वाला पार्ट, एक बार उनको डिस्कस कर लेते हैं ताकि बेटा हमारे पास काम कंप्लीट हो जाए। ऑलराइट, चलो सर आ जाओ। आ, आसिफ कुछ कह रहे हैं बेटा, आप, मैं आसिफ आपकी रिक्वेस्ट पहुंचा दूंगा, मैं आपकी रिक्वेस्ट पहुंचा दूंगा, ठीक है ना, और फिर हम उस पर बात करेंगे। अच्छा, अरे बाप रे, एक पॉइंट तो रह गया यार, एक पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम ये वाली बात कर लेंगे, ठीक है, फिर हम नोट्स पे चलते हैं। चलो अब दोस्तों मुझे एक और बात बताओगे जल्दी से, चलो जरा ध्यान से सुनना बेटा। आप सब बच्चों ने सीए करने का फैसला लिया, आप जितने हमारे बच्चे हैं सबने जो इस क्लास को देख रहे हैं सबने सीए करने का फैसला लिया। ये एक बहुत ही बड़ा डिसीजन मेकिंग आपने करा, राइट, सबने करा।
बताओ, आपके दोस्त ऐसे भी होंगे जो ट्वेल्थ पास करी, जो ट्वेल्थ पास करी और उसके बाद या तो बीकॉम कर रही है या डायरेक्टली अपने किसी बिजनेस में चले गए या कुछ और कर रहे हैं, but they are not doing CA. Am I right? जल्दी से बताओ, क्या ऐसा है क्या आपके साथ? जल्दी से बताओ, हैं आपके कोई ऐसे दोस्त हमारे? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। बच्चे कह रहे हैं यस, कुछ बच्चे कह रहे हैं अब्रॉड चले गए, कोई बात नहीं बेटा, हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। अब एक बात बताओ जरा यार, देखो कहीं ना कहीं ना मन में हमारे एक बात तो जरूर आती है, मन में कहीं ना कहीं हमारे एक बात तो जरूर आती है, है ना? क्या बात आती है बताऊं जरा, बताऊं बेटा क्या बात आती है? मन में एक बात तो जरूर आती है, यार मेरा दोस्त ना ऑलरेडी पैसे कमा रहा है और मैं यहां पर पैसे खर्च कर रहा हूं, और वो भी अपने नहीं, पेरेंट्स के या जैसे भी। मतलब कई बार तो अपने अंदर ऐसी फीलिंग आती है ना यार, मतलब यार ये तो मैंने बेकार ही कर लिया यार, ये तो अच्छा ही नहीं करा यार, ये तो गड़बड़ हो गई यार, ऐसे मन में फीलिंग आती है। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। बच्चे कह रहे हैं यस सर आती है सर, मतलब क्या ही बताएं, है ना? हाँ बहुत आती है। चलो अब मैं आपको अपना एग्जाम्पल देता हूं, जरा मेरी बात सुनना बेटा। जब मैं सीए कर रहा था ना, तो मैं उस टाइम पे भी पढ़ाता था अपने जूनियर्स वाले बच्चों को, मतलब मैं ट्वेल्थ वगैरह को पढ़ाता था उस टाइम पर। तो मैंने आर्टिकलशिप शुरू करी और मेरा एक स्टूडेंट बीकॉम एसआरसीसी से करके पास हो गया। मेरे पास आया, कहता है भैया मेरी ना जॉब लग गई। मैंने कहा वाह यार बहुत बढ़िया यार, कॉन्ग्रेचुलेशन यार। मैंने कहा यार सैलरी कितनी? कहता है भैया क्या ही बताऊं आपको, मेरी सैलरी ना थर्टी थाउजेंड पर मंथ है। पहले ध्यान से सुनना मेरी बात। कहता है मेरी सैलरी थर्टी थाउजेंड पर मंथ है। मैंने कहा अरे वाह यार बहुत बढ़िया यार दोस्त। कहता है अच्छा भैया आपकी भी तो आर्टिकलशिप शुरू हो गई। मैंने कहा हाँ यार मेरी भी आर्टिकलशिप शुरू हो गई। कह रहा आपको कितने मिलती हैं? मन में मेरे बहुत गुस्सा आया। फिर मैंने उसे समझाया, मैंने कहा हाँ मेरे लल्लू लाल, मैंने कहा लल्लू लाल मेरे को आर्टिकलशिप में सैलरी नहीं मिलती, मुझे स्टाइपेंड मिलता है। पहले बेटा बात समझ आई, मुझे स्टाइपेंड मिलता है, मुझे सैलरी नहीं मिलती। ये मेरे लिए छोटा सा एक खर्चे अपने निकालने का हथियार है, मुझे सैलरी नहीं मिलती मेरे दोस्त। कहता है ऐसा क्यों? मैंने कहा क्योंकि मैं वहां पर सीखता हूं, I learn a lot, I am not there to give my services as an expert, I am there to learn the things. क्या पहले बेटा बात समझ आई? ये मैं आपको बात बता रहा हूं 2007 की, है ना। तो कहता है अच्छा भैया समझ में आ गया। मैंने कहा चलो जी चलो। फिर तीन साल बीत गए, मेरी सीए कंप्लीट हो गई। कंप्लीट होने के बाद मेरी सबसे पहली जॉब लगी। वो फिर मेरे पास आया, कहता है भैया कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी जॉब लग गई, आपने इतने बड़ी जगह जॉब लग गई, ये हो गया वो हो गया। मैंने कहा हाँ यार बिल्कुल हो गया, thank you so much, thank you. मैंने पार्टी रखी थी उस दिन, मैंने कहा सबको बुलाया, मैंने कहा आज बताता हूँ तेरे को, रुक जा तू नालायक। कहता है भैया, मैंने कहा अच्छा और बता तेरी जॉब कैसी चल रही है? कह रहा है सर मतलब क्या ही बताऊं भैया, बहुत ना मुश्किल चल रही है यार, बहुत ही कष्ट है, आगे तो ग्रो ही नहीं कर पा रहा, ढाई साल हो गए हैं, मतलब कुछ ज्यादा हुआ ही नहीं है। मैंने कहा अच्छा तेरी सैलरी कितनी है अब? कहता भैया थर्टी फाइव तक पहुंच गया। क्या बोला उसने? थर्टी फाइव तक पहुंच गया। मैंने कहा अरे वाह यार कॉन्ग्रेचुलेशन, थर्टी से थर्टी फाइव हो गया। कहता हाँ भैया क्या ही बताऊं, बस जीवन में आपको मैं क्या ही बताऊं, है ना। अब जरा ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। कहता है भैया आपकी कितनी है? तो जब मैंने उसे अपनी फर्स्ट सैलरी बताई, है ना, जब मैंने उसे अपनी फर्स्ट सैलरी बताई तो बेटा आप समझ जाओ, समझ जाओ, समझ रहे हो, समझ रहे हो बेटा, उससे कहीं ज्यादा थी, उसकी सैलरी से कहीं मल्टीपल टाइम्स, मल्टीपल थी, ठीक है ना। अब जो बच्चे हैं वो उनको पता है ना। हाँ, मेरा उस टाइम पे फर्स्ट सैलरी जो थी that was nine lakh rupees per annum, यानी कि seventy five thousand rupees per month. अब पहले बात समझ आई, मेरी उस टाइम पर जो फर्स्ट जॉब थी उस पर मेरे को मिला था नाइन लाख पर एनम, तो इसका मतलब seventy five thousand rupees per month. तो समझ रहे हो। फिर मेरे को भी उस टाइम मन में आया ऐसे करके ना, वो पीछे से सॉन्ग चला दूं बॉयज वाला, हाँ हाँ वो आता ना इंस्टाग्राम पे रील्स आती है ना तुम्हारी बॉयज वाली, हाँ the boys करके ऐसे रील्स चला दूं, है ना। तो भाई अब आपको समझ में आया पहले ये क्या हो रहा है, अब आपको पहले बेटा समझ में आया ये सब क्या हो रहा है, जल्दी से बताओ। तो देखो दोस्तों, आप सब भी परेशान बिल्कुल ना हो, आप सबके मन में भी ऐसी सवाल ऐसे बार बार मन में आ रहा होगा, यार ये तो बहुत ही कम सैलरी है, यार मैं इसका क्या ही करूं, यार इस सैलरी का मैं क्या करूं, मैं तो पैसे ही नहीं कमा पा रहा। तो बेटा देखो, अब मैं इस बात को समझाता हूं कि आप इस बात को कैसे करोगे। तो तैयार हो मेरे दोस्त सीखने के लिए? बताओ जरा, बताओ, बताओ जरा, बताओ, अब तैयार हो मेरी बात सीखने के लिए? तो here we go. देखिए बेटा, ये कॉन्सेप्ट है हमारा जो अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं। <coughs> So the concept is very very clear. आपके कुछ दोस्त हैं जो सिर्फ प्लेन बीकॉम कर रहे होंगे, तो बताइए बीकॉम अगर आपने एक बार एनरोल कर लिया तो 95 टू 99% चांस है बच्चा बीकॉम तो पास करेगा ही करेगा। एम आई राइट और नॉट? जल्दी से बताओ। बच्चा बीकॉम तो पास करेगा ही करेगा। हाँ भाई 2-4% ऊपर नीचे होता है कि भाई कुछ असमंजस हो गया, कुछ दिक्कत हो गई, वरना तो वो पास करेगा ही करेगा, है ना। यस, तो बताओ जरा, अब आप मुझे बताओ इस बीकॉम वाले बच्चे ने रिस्क कैसा लिया? इस बीकॉम वाले बच्चे ने रिस्क लिया काफी लो। बेटा इसने लो रिस्क पे काम करा, भाई ये रिस्क ही नहीं लेना चाहता, he don't want to take a risk. तो बताइए इसको रिटर्न भी कैसा मिला?
इसको रिटर्न भी कैसा मिला सर? इसको रिटर्न भी मिलेगा लो। भाई lower the risk lower the return. जबकि आप क्या कर रहे हो, आप इंडिया का one of the most premium और टफेस्ट कोर्स के लिए आपने एनरोल करा है, most premium and toughest course के लिए आपने एनरोल करा है, तो बताइए आपने रिस्क कैसा लिया हुआ है? सर तगड़ा वाला लिया, तगड़ा वाला, हम हैं खतरों के खिलाड़ी, रिस्क विस्क से डरते नहीं है हम, रिस्क है तो इश्क है, हम रिस्क से डरते नहीं है, मेहनत करने से डरते नहीं है हम सीए स्टूडेंट्स, है ना, हम मेहनत करने से नहीं डरते सर, जितनी करवानी है करवा लो, आज आप मेहनत ही मेहनत करवा लो, हम एकदम झंडे गाड़ेंगे सर, बिल्कुल, है ना। हमने रिस्क लिया ज्यादा, क्यों? ताकि हमारा रिटर्न भी मिले ओए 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 ज्यादा। कैसा लग रहा है अब आपको बताइए? तो अब आपको पहले ये वाला पॉइंट समझ में आया। तो बेसिकली इस पॉइंट से हम ये समझना चाहते हैं कि भाई देखो, हमें रिस्क वर्सेस रिटर्न का हमें क्या करना पड़ता है बेटा, इन दोनों का एक ट्रेड ऑफ करना पड़ता है या इन दोनों का एक बैलेंस बनाना पड़ता है कि भाई देखो जितना रिस्क होगा उसके अकॉर्डिंगली रिटर्न होगा। अब ये जो रिस्क और रिटर्न का गेम है बेटा, ये ना बैलेंसिंग पर चलता है। जो जितना रिस्क लेना चाहेगा उसको रिटर्न भी उतना ज्यादा मिलेगा। अगर रिस्क कम लोगे तो रिटर्न भी कम होगा और रिस्क ज्यादा तो रिटर्न ज्यादा। ऑल्दो हर पर्सन क्या करना चाहेगा बताइए जरा, बताइए जरा, बताइए मुझे, डिजायर क्या होती है हर पर्सन की, what should be the desire. तो अगर हम डिजायर पर चले कि पर्सन सोचता क्या है, पर्सन उम्मीद क्या करता है, तो बेटा पर्सन हमेशा एक ही उम्मीद करेगा कि उसका रिस्क हमेशा क्या होना चाहिए, लो, और उसका रिटर्न क्या होना चाहिए, हाई। I hope पहले बेटा बात समझ आई। भाई पर्सन की रिक्वायरमेंट या डिजायर तो यही है ना कि मेरा रिस्क कम से कम हो और मेरा रिटर्न ज्यादा से ज्यादा हो, यस और नो। अब देखो आप बच्चे अपने रिस्क को लो करने के लिए और रिटर्न ज्यादा करने के लिए बहुत मेहनत करते हो या नहीं करते हो, जल्दी से बताओ। आप सब बच्चे अपने रिस्क को कम करने के लिए बहुत अच्छी सी पढ़ाई करते हो, सारी मेहनत करते हो, RTP, MTP, PYQs, question, class question, ये वाला वो वाला, सब कुछ तैयार करके जाते हो ताकि आपका एग्जामिनेशन टाइम पर रिस्क बिल्कुल मिनिमम रहे और आपका रिटर्न एकदम टॉप क्लास रहे। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई यहां तक की, जल्दी से बताइए। तो everyone, everyone tries to make a trade off between risk and return. Her person बेटा ये रिस्क और रिटर्न को बैलेंस करने में लगा रहता है कि भाई किसी भी तरीके से मेरा ये रिस्क और रिटर्न आपस में अच्छे से बैलेंस हो जाए। तो जल्दी से बताइए बच्चा लोग, are you clear with the topic? जल्दी से जल्दी से जल्दी से मुझे।
<clears throat> जल्दी से बताइए, कोई डाउट है यहां तक? Any doubt, any doubt, any doubts? जल्दी जल्दी जल्दी, मैं चैट्स भी देख रहा हूं, हमारी लाइव चैट जो चल रही है यूट्यूब पर भी और दूसरे पर भी, जल्दी जल्दी बता दो। बच्चे कह रहे हैं all clear, no sir, no sir, no sir. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो बेटा आप कुछ और सीखें, अब और चीजें सीखें। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यहां तक सब बच्चों को एकदम मस्त तरीके से समझ में भी आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। चलो जी, अब हम एक काम करते हैं, अब हम चलते हैं बेटा हमारे नोट्स वाली साइड पर, जहां पर हम आपके पास ये सारी बातें बताएंगे। बेटा यूट्यूब पर फर्स्ट थ्री क्लासेस जाएंगी, तो आज सेकंड क्लास है, एक क्लास और लाइव होगी यूट्यूब पर, that is the thing, ठीक है बच्चा। चलो अब मैं थोड़ी आपके साथ बातें करता हूं, है ना। अब मैं आपके साथ बेटा थोड़ी सी और डिटेल में चर्चा करता हूं, विचार विमर्श करते हैं ताकि आपको चीजें और अच्छे से समझा पाए, ठीक है। चलो सो अब हम चलते हैं हमारे नोट्स पर। लीजिए बेटा, ये हमारे नोट्स हैं। देखिए बेटा, मैं इसको थोड़ा जूम इन कर देता हूं, ये ये हमारे पास आ गए, ठीक है। तो देखो बच्चा, सबसे पहले हमारे पास आता है मीनिंग ऑफ financial management. भाई इसका मतलब क्या होता है, what is the meaning of the word financial management, इसका मतलब क्या है। तो ये हमने आपके साथ पूरा का पूरा डिस्कस कर लिया। You can go through this, अपने आप एक बार रीड करेंगे बेटा, है ना, अपने आप एक बार रीड करेंगे, जहां डाउट आएगा I am there, so no need to worry. कल अपन कल की क्लास में डाउट्स भी ले लेंगे इसके, ठीक है। तो आप एक बार इसको रीड कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया प्रोक्योरमेंट फंड्स और ये यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स, ये हमारे बेटा दोनों के दोनों चीजें हमारे पास आ गई जो आपको पढ़ाई, ठीक है जी। चलो और आ, सर अच्छा ये और कुछ म, नहीं बेटा, ये हमारे आ, जो आपको नोट्स हैं वो आपके पास है। एक काम करते हैं, नोट्स नोट्स आज खेलते नहीं है ना, आज नोट्स नोट्स नहीं खेलते, आज मैंने आपको सिखाया है तो अब आपका मैं एक टास्क दे रहा हूं, ठीक है। चलो अब मैं आपको एक टास्क दे रहा हूं, है ना। सर सारी यूट्यूब पर दो, अच्छा तनुज कह रहे हैं सर सारी यूट्यूब पर दो, है ना। आ, विकी का एक डाउट है, चलो अब मैं जरा विकी की डाउट पर बताता हूं। विकी की डाउट बेटा कल क्लास नहीं है, कल छुट्टी है, कल संडे है, ठीक है बच्चों। चलो सुनो, विकी कह रहे हैं sir is it guarantee that higher risk will lead to higher return? क्या ये सर आप एश्योरेंस दे रहे हो हमें, क्या आप ये एश्योर करते हो कि हाई रिस्क से हाई रिटर्न आएगा? Is there any assurance? तो बेटा आंसर is no. देखो आप सबको पता है आंसर is no. Why? हम ये कहते हैं हाई रिस्क लोगे तो हाई रिटर्न के चांसेस हैं, हाई रिस्क लोगे तो हाई रिटर्न के चांसेस है, एक प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। अब अगर आपने रिस्क लेते हुए कुछ गलतियां कर दी या कोई बातों का प्रॉब्लम कर दिया या आपने उनको सही तरीके से नहीं लिया, तो बेटा क्या हो जाएगा, हाई रिस्क के साथ लोवेस्ट या जीरो रिटर्न भी मिल सकता है। तो ये तो डिपेंड करेगा ना बेटा कि आपके पास कैसी सिचुएशन होगी। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई, I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। चलो ये वाला मैटर भी क्लियर। हेलो दोस्त, चलो ये वाला मैटर भी आपका क्लियर हो गया, ठीक है। चलो हाँ जी, रिस्क है तो इश्क है, बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा। चलो I hope बेटा यहां तक हो गया। ट्रेड ऑफ का मतलब बेटा बैलेंस बनाना, ट्रेड ऑफ का मतलब क्या हो गया बेटा, बैलेंस बनाना, है ना। बैलेंस बनाने का मतलब क्या, you have to make a balance. जैसे मैंने क्या बोला, रिस्क लेना है बट रिस्क के साथ इस तरीके से मैनेज करना है ताकि रिटर्न भी ज्यादा है, या अगर आप कम रिस्क लेना चाहते हो तो रिटर्न भी उसके अकॉर्डिंगली एक बैलेंस करना पड़ेगा। तो आपको ना, आप कहते हो यार मुझे रिस्क ना एवरेज लेना है, तो ऑब्वियसली रिटर्न भी आपको एवरेज मिलने की उम्मीदें हैं। तो ये जो बैलेंस आउट करना कि भाई कितना रिस्क वर्सेस कितना return, this is called trade off. ठीक है बेटा हुसैन, चलिए I hope पहले बेटा यहां तक समझ में आ गया सबको, है ना। बोलो जी बोलो, यहां तक बेटा सबको पहले क्लियर है? <coughs> चलो एक बच्चा पूछ रहा है सर स्मार्ट स्टडी और hard work which is better for exam. Rahul मैं इस बात का जवाब बेटा इस तरीके से देता हूं, first there is hard work then only comes the smart work. पहले बेटा बात समझ में आ गई, एक बार तो हार्ड वर्क करना पड़ेगा बेटा, बिना हार्ड वर्क के काम नहीं होने वाला, है ना। तो पहले हार्ड वर्क करना पड़ेगा, उसके बाद आप नेक्स्ट लेवल पर स्मार्ट वर्क करोगे। अब समझ में आया बेटा? तो दोनों का कॉम्बिनेशन हमें चाहिए, एक से काम नहीं चलेगा, सिर्फ हार्ड वर्क से भी काम नहीं होने वाला, सिर्फ स्मार्ट वर्क से काम नहीं होने वाला बेटा, दोनों से काम होगा। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। चलो चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो, हमने ना कल आपके साथ एक बात डिस्कस करी थी, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, रिमेंबर? हमने बेटा कल एक बात डिस्कस करी थी, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, राइट? चलो कुछ प्रैक्टिकल हो जाए, आज दिखाए आपको प्रैक्टिकल बेटा वेल्थ मैक्सिमाइजेशन कैसे होता है, high risk high return, low risk low return कैसे चलता है, क्या चलता है। चलो मैं आपको बेटा थोड़ा सा प्रैक्टिकल वे में लेकर चलता हूं। सो, आइए जरा मुझे एक मिनट का समय दीजिए, मैं आपको बेटा प्रैक्टिकल दुनिया पर लेकर चलता हूं, जिसमें मैं आपके साथ सारी की सारी बातें यहां पर एक्सप्लेन कर दूंगा। I hope पहले बेटा बात और कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया, ठीक है जी।
अच्छा चलो सर आप कुछ होमवर्क देने वाले थे, अभी देंगे देंगे, क्यों घबराते हो, अरे सब देंगे, टेंशन क्यों लेते हो तुम, टेंशन नहीं लेने का। चलो आप सब बच्चों को अब आपकी स्क्रीन पर बेटा मनी कंट्रोल डॉट कॉम दिख रहा होगा, यहां पर मैंने ये ओपन कर दिया है हमारा मनी कंट्रोल डॉट कॉम। अबे क्या हो गया इसको नालायक को, चलो हटा भाई, हाँ ठीक है। अब देखो जी ये हमारे पास मनी कंट्रोल डॉट कॉम है। मैं आपको कुछ कंपनीज का डेटा यहां पर दिखाना चाहूंगा जिससे आपको पता चलेगा कि वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का क्या मतलब होता है, ठीक है। चलो अब जरा देखते हैं। मैं चलता हूं सबसे पहले लेट सपोज हम रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर पर चलते हैं, लीजिए, ठीक है बेटा। देखो जी ये हमारा रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर है। अगर आपको, ओहो ये देखो बेटा ये थोड़ा सा कटपिट रहा है, मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूं, जूम छोटा कर देता हूं ताकि आपको दिख जाए। अबे हो जा छोटा, चलो हो जा भाई, हाँ हो गया। चलो और थोड़ा छोटा करना पड़ेगा तब आपको दिखेगा। चलो कोई बात नहीं, मैं बाद में अब बड़ा भी कर दूंगा जब देखना होगा। तो देखिए बेटा अभी इसका प्राइस दिख रहा है twenty four double five point two zero, ये हमारा प्राइस दिख रहा है बेटा आपको। अभी मैं आपको इसके अंदर बहुत सारी चीजें बताऊंगा once we go on to our batch, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम आपको इसके अंदर बहुत सारी चीजें दिखाने वाले हैं, ठीक है। चलो अब जरा यहां पर देखिए चौबीस सौ पचपन रुपए का प्राइस है जो लास्ट इसका क्लोज हुआ, ठीक है। हमें बेटा चौबीस सौ पचपन पे चिंता ही नहीं करनी, अभी कोई बात नहीं करनी है, we don't have to work on that, ठीक है। अब देखो जरा मेरे को आपको ना यहां पर कुछ दिखाना है। अब जरा यहां पर देखिए, सबसे पहले ओवरव्यू देख रहा हूं मैं यहां पर। ये देखिए हमारे शेयर की फेस वैल्यू बेटा कितनी है, दस रुपए। आपको दिख रही है बेटा हमारे शेयर्स की फेस वैल्यू दस रुपए है रिलायंस के शेयर की। तो बेटा आप देख पा रहे हो, अरे बाप रे, दस रुपए वाला शेयर, दस रुपए वाला शेयर बेटा कितने का चल रहा है, चौबीस सौ पचपन रुपए का, टू फोर डबल फाइव का बिक रहा है दस रुपए वाला शेयर। पहले तो ये बात समझो, दस रुपए वाला शेयर आज चौबीस सौ पचपन का बिक रहा है। बेटा बताओ ये क्या हो गया, this is capital appreciation. बेटा ये आपका कैपिटल एप्रिसिएशन है भाई साहब, इतनी वर्थ बढ़ती जा रही है शेयर की, आप सोच रहे हो। तो भाई जिसने ओरिजिनली जब ये कंपनी बनाई तो दस रुपए पर शेयर लिया, दस रुपए का शेयर आज चौबीस सौ पचपन का मिल रहा है। पहले बेटा बात समझ आई? अब जरा ध्यान से सुनना, हम कहते हैं रिलायंस की मार्केट वैल्यू कितनी, तो बेटा उसको हम बोलते हैं ये रहा मार्केट कैप। मार्केट कैप का मतलब होता है मार्केट कैपिटलाइजेशन, इसको बोलते हैं बेटा इसकी total market value. Market value कैसे निकलेगी?
Number of shares into market price, simple, number of shares into market price. तो अब देखिए, या ध्यान से पढ़ लेना, ये करोड़ में लिखा है, मुझे तो आते नहीं इतने जीरो पढ़ना भाई, ये करोड़ में लिखा है। ओ भाई साहब मेरे से तो पढ़ा नहीं जा रहा ये। This is written as sixteen lakh sixty one thousand one hundred fifty two crore, मोटा मोटा साढ़े सोलह लाख करोड़ ये रिलायंस की मार्केट वैल्यू आज की डेट में। मतलब अगर कोई रिलायंस आज अभी के अभी खरीदना चाहेगा तो उसे कितने पैसे देने हैं? साढ़े सोलह लाख करोड़ रुपए। कैसा लग रहा है अब आपको, कैसा लग रहा है आपको? या रिलायंस का कोई एक परसेंट खरीदना चाहेगा तो बेटा इसका भी एक परसेंट उसे पे करना पड़ेगा। कैसा लग रहा है आपको? अभी रुको रुको, अभी कहां से परेशान हो रहे हो? आपको मैंने कहा था बेटा प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा मैं, आपको मैंने कहा था प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा। चलो रिलायंस के अलावा और चलती है, ये देखो हीरो मोटोकॉर्प, ये देखो बेटा हीरो मोटोकॉर्प अट्ठाईस सौ रुपए का शेयर है। ओहो अरे भाई साहब रुक जाओ, चलो ये तो सिंपल है ना, रिलायंस के जैसा ही है। हम चलते हैं कौन से पर, कौन से पर चलें? चलो एक बढ़िया सा देखते हैं, थोड़ा समय बचाते हैं, एमआरएफ का। अरे भाई साहब, अरे यहां तो दिल ही टूट गया। अरे ये कितने का है? जितनों हमारी तो ये मेरी पहली सैलरी से भी ज्यादा है, समझ रहे हो? मेरी एक महीने की सैलरी से ज्यादा का तो इसका एक शेयर है, मेरी पहली एक महीने की सैलरी से ज्यादा इसका शेयर है। दिख रहा है आपको? नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज का शेयर है भाई साहब, छियानवे हजार रुपए का एक शेयर है, एक शेयर। कैसा लग रहा है अब आपको, कैसा लग रहा है? नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज का शेयर। सर इसकी फेस वैल्यू तो बताओ। अरे हाँ हाँ बताते हैं, ये लो जी इसकी फेस वैल्यू, इसकी, ओ भाई साहब मतलब समझ रहे हो, ओए होए दस रुपए का शेयर नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का, अरे बाबा रे, अरे गजब भाई गजब ढा दिया। तो बेटा अब आपको समझ में आ रहा है एफएम में जो हमने कहा था वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, कैपिटल वैल्यू को बढ़ाना, कैपिटल एप्रिसिएशन, अब आपको समझ में आ रहा है बेटा क्या होता है? अब आपको बेटा समझ में आ रहा है क्या होता है? वो जो हमने कैपिटल एप्रिसिएशन की बात करी थी भाई, this is capital appreciation. दस रुपए की चीज भाई सब बढ़ बुढ़ा कर देख लो कितने पर पहुंच गई है, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। कैसा लग रहा है अब आपको जीवन में? अब बताइए बेटा कैसा लग रहा है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, अब आप बताइए कैसा लग रहा है।
अब आपको समझ में आ रहा है बेटा what is the practical version of this topic, what is the practical version of this topic? बेटा ये प्रैक्टिकल वर्जन हमारे पास कैसे है, बोलो जी बोलो। अच्छा लावण्या पूछ रही है सर इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन देख लो बेटा, ये रहा मार्केट कैपिटलाइजेशन 40,871 करोड़, 40,871 करोड़ रुपए इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। रिलायंस से कम है ऑब्वियसली, रिलायंस से इसकी कम है क्योंकि इसके नंबर ऑफ शेयर्स कम है, that is the thing है ना, नंबर ऑफ शेयर्स कम है अभी कंपनी के। चलिए खैर यहां तक का बेटा पहले प्रैक्टिकल वर्जन आपको सारा का सारा समझ में आया है तो आप प्लीज मुझे बताइए, बताइए जरा पहले बेटा यहां तक का सारा का सारा प्रैक्टिकल वर्जन आपको बेटा समझ में आ गया है तो प्लीज मुझे बता दीजिए। अगर यहां तक का सारा प्रैक्टिकल वर्जन आपको क्लियर है तो आगे बढ़ सकते हैं हम। तो हमारे यूट्यूब वाले बच्चे कह रहे हैं यस सर क्लियर है, जी सर आ गया, बहुत बढ़िया। और हमारे pw के बच्चे तो ऑल लाइव ही हैं, yes sir yes sir yes sir, बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश, है ना। चलो यहां तक का कार्यक्रम आ, अच्छा वो मयंक कह रहा अंबानी टू एमआरएफ, ओए तुम मेरे आगे चिरकुट है चिरकुट है ना, अबे नलायक। चलो बेटा कैपिटल एप्रिशिएट कैसे करता है, सार्थक का एक डाउट है बेटा। सार्थक मैंने आपको बताया, देखो दो चीजें हैं, आप बिजनेस अच्छा करो, मैनेजमेंट अच्छी करोगे, अच्छे तरीके से आगे बढ़ोगे तो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली सारी चीजें ग्रो करेंगी। आप अच्छे तरीके से जब बिजनेस करोगे, सोसाइटी पे गुड इंपैक्ट लाओगे और सब अच्छा करोगे तो ऑब्वियसली आपकी वैल्यू बढ़ेगी, है ना। आप ऐसे समझो बेटा, आपने अभी रिसेंटली सुना होगा ना कि इंडिया के बहुत सारे लोग, इंडिया के बहुत सारे लोग दूसरी कंपनीज के सीईओ, सीएफओ बन गए, बहुत सारी वर्ल्ड वाइड कंपनीज के बने ना, अभी आपने देखा भी होगा। अब बताओ ये सब कैसे हुआ बेटा, ये सब कैसे हुआ? ये सब हुआ when they performed, when they did the things, तभी तो ये पहुंच पाए ना, वरना तो ये पहुंच ही नहीं पाएंगे। क्या पहले बेटा बात समझ में आई भाई? उनकी नॉलेज, उनकी सारी चीजें, देखो मैं आप बच्चों को ना एक बहुत अच्छी बात बताने वाला हूं, प्लीज ध्यान से सुनना मेरी बात। ये आप सब बच्चों के लिए, जितने भी अपने चार्टेड अकाउंटेंट के बच्चे हैं ना, जो भी अपने चार्टेड अकाउंटेंट कर रहे हैं बेटा, आप जरा ध्यान से सुनना। सृष्टि अभी दो मिनट में लेता हूं बेटा आपका डाउट, सृष्टि अभी दो मिनट में लेता हूं बेटा, जरा ध्यान से सुनिए। आपको पता है आज की डेट में आप सबने कभी ना कभी ये वाला वर्ड जरूर सुना होगा। कौन सा वाला वर्ड सर? आप सबने ये वाला वर्ड तो अब सुन ही लिया होगा, that is AI. सबने सुना?
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप सबने ये वर्ड सुना होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, है ना। और देखो कहीं ना कहीं ना ये एक बात अभी चल रही है, अभी इसके ऊपर स्टडीज और सारी चीजें हो रही हैं, एंड एवरीवन is like कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फ्यूचर में जाके बहुत सारे रोल्स को खत्म कर देगा, मतलब बहुत सारी जॉब्स को या मार्केट में जो काम है उनको ये खत्म कर देगा और ऑटोमेटिकली ये वाले काम होना शुरू हो जाएंगे। यस और नो बताओ, ये बात चल रही है, बताओ जरा जल्दी से बताओ मेरे को, हो रहा है नहीं हो रहा, बताओ जरा, बताओ हो रहा है या नहीं हो रहा, बोलो। चलो हो रहा है, बहुत बढ़िया। अब जरा मुझे एक बात बताओ, <clears throat> अब जरा मुझे एक बात बताना बेटा, देखो एआई जो है, जो मुझे लगता है, this is my opinion, मुझे लगता है रूटीन जॉब को तो रिप्लेस में भी कर दे, बट बताओ अगर कोई एक एक्सपर्टीज आपके पास है तो क्या ये उसे रिप्लेस कर पाएगा? तो आंसर is no. क्या पहले बात समझ आ रही है बेटा? अगर आपके पास एक स्पेसिफिकली एक्सपर्टीज है, भाई ये हमने कहा भाई ये एक्सपर्टीज तो सिर्फ आपके पास है, तो बताओ क्या ये रिप्लेस कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। पहले बेटा बात समझ आई? बात समझ आई पहले? तो ये जो एक्सपर्टीज वाला मामला है ना, ये कब आएगा? जब आप चीजों को समझ कर करोगे, जब आप उनके कॉन्सेप्ट अच्छे से कवर करोगे। और अगर आप सिर्फ रट्टा मार के पास होने की कोशिश करोगे, सिर्फ रट्टा मारोगे, तो बेटा तब ये काम नहीं करेगा। पहले मेरी बात समझ आई? हमेशा डर लगा रहेगा यार कभी तो मेरा कोई ना कोई ये ले जाएगा। तो अगर आपने चीजों को समझकर या आपने चीजों के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके पढ़ा, तो बेटा देखो फिर बहुत ही रेयर चांस है कि ये वाला काम आपके पास होगा। I hope पहले बेटा बात समझ में आई, did you got the concept पहले तो? तो इसीलिए मैं आपको कहता हूं, जब आपने पढ़ाई करनी है, आप सब बच्चों ने जो पढ़ना है बेटा अच्छे से समझ के करो, अच्छे से चीजों के लॉजिक को समझो। हमें सिर्फ किताबी लैंग्वेज को पढ़ के नहीं करना, ठीक है। We don't have to be a चतुर kind of person, we have to be a Rancho, है ना, वो जो हमारी थ्री इडियट्स वाली मूवी में दिखाया था। बट मैं कहता हूं रेंचो के साथ साथ हमें चतुर का कुछ हिस्सा लेना पड़ता है, क्योंकि कुछ जगह पर हमें कीवर्ड्स, बुकिश पॉइंट्स लिखने पड़ते हैं और वो सब जरूरी भी है, ऐसा नहीं है वो गलत है, वो भी जरूरी है। तो हमें कुछ कुछ हिस्सा दोनों का कवर करना पड़ता है। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। तो इसीलिए बेटा अपनी चीजों को समझ के काम करना है, कॉन्सेप्ट के साथ काम करना है, तो आपको बिल्कुल भी इधर उधर भटकना नहीं है। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई यहां तक कि कोई डाउट है बेटा किसी को, आप बताओ जल्दी से।
चलो अब यहां तक का फंडा हमने आपके साथ कवर कर लिया। मैं आपको कह सकता हूं, मैं इतना मान लूं कि हमारा यहां तक का पार्ट डन हो गया है ना। चलो मैं उम्मीद कर लूं बेटा यहां पर काम इतना डन हो गया है ना। चलो सर pw अमन बेटा भी बता दूंगा मैं, आ, अभी टीम देख लेगी बेटा, आपको बता देगी, ठीक है बेटा। अमन आपके साथ टीम अभी देख लेगी बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलो आगे बढ़ जाए, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक है। चलो आ, अच्छा चलो आगे आगे बात कर रहे हैं। कुछ बच्चे कुछ डाउट पूछ रहे हैं क्या? मानव कुछ पूछ रहा है, मानव क्या पूछ रहा है सर फेस वैल्यू कैसे? अच्छा अभी कह रहा है फेस वैल्यू कैसे डिटरमिन होती है। बेटा फेस वैल्यू डिटरमिन नहीं होती, जब कंपनी फॉर्म होती है, जब कंपनी पहली बार बनती है तो उसके आपके जो, जो प्रमोटर्स होते हैं उनके पास ऑप्शंस होते हैं, वो दस रुपए भी रखते हैं। नॉर्मली ट्रेंड है हम दस रुपए ही रखते हैं, बाकी कोई सौ रुपए भी रखता है, कोई दो रुपए भी रखता है, तो डिपेंड ऑन, ठीक है ना, वो प्रमोटर उस टाइम पर डिसाइड हो जाता है, ठीक है बेटा। चलिए आइए अब हम चलते हैं बेटा आपके पास नेक्स्ट सेशन। चले जी, तो यहां पर आकर अभी मैंने आपको एक ब्रॉड टर्म्स में आपका chapter number one that is scope and objectives of हमारा financial management आपको कवर करवाया। अगर इसमें आपको अब कोई भी डाउट मिलेगा, कोई दिक्कत होगी तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। फर्दर बेटा ये जो स्कोप एंड ऑब्जेक्टिव्स है हमारे स्टडी मॉड्यूल में, इसमें बहुत सारे और भी पॉइंट्स गिवन है, तो अभी आपको उन पे फोकस नहीं करना, अभी उतना दिमाग मत लगाना। क्यों मत लगाना सर? बेटा वो इसलिए नहीं लगाना, वो इसलिए नहीं लगाना because अभी मैंने आपको लिमिटेड पॉइंट्स या लिमिटेड टॉपिक्स पढ़ाई हैं। Once we cover the further chapters, तो बाकी के जो पॉइंट्स है बेटा वो हम वो आगे वाले चैप्टर्स में कवर करते चलेंगे। I hope पहले मेरी बात समझ में आ गई। बोलो जी, पहले बेटा इतनी बात समझ में आ गई? मैंने आपको अभी उतना बताया जिससे कि अपने कॉन्सेप्ट ओपन अप हो जाए, हमारे बेटा कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। एफएम है क्या, एफएम में पढ़ना क्या होता है, इसके फंडास क्या होते हैं, इसके लॉजिक्स क्या होते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, किन किन बातों का ध्यान रखना है। अब हम, अब हम बेटा आपके साथ आगे का टॉपिक जो करेंगे उसमें हम जो सीखेंगे वो धीरे धीरे आपको बाकी चैप्टर्स में काम आता चला जाएगा। I hope पहले बात समझ में आ गई। बिल्कुल जी बेटा, इसमें सबसे पहला जो चैप्टर है इसमें से आपका थियोरी का क्वेश्चन आता है, बिल्कुल आता है, डेफिनेटली आता है, ठीक है जी। <clears throat> आ, ये क्या बोल रहे हैं, ज्यादातर टेन ही क्यों होता है अभी तो? अच्छा बेटा इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, एक तो बस जनरल एक ट्रेंड चल रहा है, कई लोग स-, दस, दो रुपए भी रख देते हैं, एक रुपया भी रख देते हैं। बेटा वो दस इसलिए रखते हैं कि फ्यूचर में जाकर अगर हमें उसको ब्रेक करना है या उसको कम करना है शेयर के प्राइस को, तो उसका बेनिफिट उठा सकते हैं, बस that is the only thing, समझ गए? तो that is the only thing. बेटा Himanshu total number of shares तो बेटा सिंपल है ना, आपने सोचा, आपने मान लो एक लाख रुपए से कंपनी स्टार्ट करनी है, अब आपको पता है एक शेयर की वैल्यू दस रुपए है, तो इसलिए आपने दस हजार शेयर्स निकाल लिया। आपने कहा मेरे को दो रुपए की रखनी है, तो अकॉर्डिंगली नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएंगे, सिंपल। वो तो बेटा आपने, आ, आपके पास होता है ना। चलो आगे बढ़े, चलो जी लेट्स मूव ऑन आगे, है ना। चलो बिल्कुल, अब हम अपना प्रैक्टिकल चैप्टर एक स्टार्ट करते हैं बेटा। अब हम अपना एक प्रैक्टिकल चैप्टर स्टार्ट करते हैं जिससे आपको सारी चीजें सीखने को मिलेंगी मेरे साथ, ठीक है बच्चा। चलो आओ जी आओ फटाफट से, अब हम अपना प्रैक्टिकल चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि भाई देखो आपके पास जो हमारा पूरा कोर्स है वो अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइडेड है। उसमें से एक पार्ट हमने बनाया था बेटा जिसका नाम है लॉन्ग टर्म फाइनेंस, जिसमें हमने सीखा था बेटा पैसा तीन जगह से आ सकता है। जल्दी से बताओ बेटा कौन कौन से तीन जगह थे। सबसे पहला, सबसे पहला पैसा आ सकता है पापा मम्मी यानी कि इक्विटी से। दूसरा हमने कौन सा सीखा था बेटा, सहेला सहेली वाला ऑप्शन यानी कि प्रेफरेंस शेयर से। और तीसरा हमने सीखा था डी फॉर दोस्त और डी फॉर डेट से पैसा आ सकता है, राइट। चलो बहुत बढ़िया। तो अब आप जरा जल्दी से देखिए, अब आप जरा जल्दी से देखिए, चलिए अब आप जल्दी से देखिए बेटा हम इसको कैसे कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए बेटा, अब मैं अगर बोलूं कि हमारे पास कैपिटल इन अ कंपनी, एक कंपनी में अगर मुझे कैपिटल रेस करनी है तो बताइए कैपिटल बेटा कहां कहां से आ सकती है। अब पहली बात, ये जो वर्ड हमने लिखा बेटा कैपिटल, तो सर इस कैपिटल का मतलब क्या होगा? सर इस कैपिटल का मतलब हो गया हमारा लॉन्ग टर्म फंड्स। भाई हम अभी किसकी बात कर रहे हैं? हम अभी सारी की सारी बात कर रहे हैं हमारे लॉन्ग टर्म फंड्स की। जो हमारा लॉन्ग टर्म वाला पैसा है वो कहां से आएगा, कितना आएगा और कैसे आएगा। क्या पहले बेटा इतनी बात समझ में आ गई? जो हमारा लॉन्ग टर्म वाला फंड्स है वो हमारा कितना आएगा और कहां से आएगा। अब बताइए जरा, लॉन्ग टर्म का पैसा रेस करने के लिए आपने बेटा तीन ऑप्शंस निकाले थे। तो सबसे पहला ऑप्शन हमारे पास बेटा कौन सा था? तो सबसे पहला, एक काम करता हूं मैं पहले एक लाइन बना देता हूं फिर आराम से खेलेंगे हम, ठीक है ना। तो हमने बेटा तीन ऑप्शन आपके पास रखे थे, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। चलिए बताइए मुझे, सबसे पहला हमारे पास एक ऑप्शन था इक्विटी शेयर कैपिटल, कि भाई आप जो है अपना पैसा इक्विटी शेयर कैपिटल से रेस कर सकते हो। दूसरा पैसा हमारे पास है हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, भाई आप अपने प्रेफरेंस शेयर का पैसा यूज कर सकते हो। और तीसरा हमारे पास पैसा है बेटा जिसको हम बोलते हैं डेट। हमने बेटा तीसरा रख दिया डेट। अब डेट का मतलब हो गया सारे के सारे लोन, इसमें डिबेंचर्स भी आ जाएंगे, इसमें बॉन्ड्स भी आ जाएंगे, इसमें सब कुछ आ जाएगा। क्या पहले दोस्तों इतनी बात आपको समझ में आ गई?
बोलो जी बोलो, क्या पहले बेटा इतनी बात आपको समझ में आ गई? चलो अब अभी बेटा बताऊंगा मैं, नोट्स के लिए टाइम दूंगा। हाँ, यहां से नोट करना आप शुरू कर सकते हो, जो बच्चे करना चाहते हैं वो यहां से बेटा नोट करना शुरू कर सकते हैं। You can start noting, या आपको भी मैं दो मिनट बाद टाइम भी दूंगा नोट करने का, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। सो अब आप मेरा ना आप सब बच्चों से एक सवाल है, बताओ क्या इक्विटी शेयर वाले लोग अपना पैसा बेटा फ्री में दे देंगे? बताओ जरा बताओ, क्या इक्विटी शेयर वाले, हाँ जी बेटा ये नया चैप्टर है हिमांशु, क्या इक्विटी शेयर वाले लोग अपना पैसा फ्री में दे देंगे कि ले जी ले जाओ ले जाओ ऐसे ही ले जाओ हमें कुछ नहीं चाहिए? नहीं सर, ऐसा फ्री में तो कोई भी नहीं देगा, बिल्कुल भी नहीं देंगे, बिल्कुल ठीक बात है। बताओ इस पैसे के बदले मुझे इन्हें क्या देना पड़ेगा? मुझे इन्हें रिटर्न देना पड़ेगा। रिटर्न बेटा किस तरीके से देना पड़ेगा जल्दी से बताइए। मुझे इन्हें रिटर्न देना पड़ेगा पे, इनको क्या पे करना पड़ेगा? पे डिविडेंड टू देम। बेटा इनको इस पैसे के बदले डिविडेंड देना पड़ेगा। बहुत बढ़िया। अब जरा मुझे सोच के बताओ, जरा मुझे सोच के बताओ, हमने इनको डिविडेंड पे करा एज अ ऑर्गेनाइजेशन, मैंने इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड दिया। अब जरा सोच के बताना बेटा, ये डिविडेंड इक्विटी शेयर होल्डर के लिए क्या बन गई? जल्दी से जल्दी से जल्दी से बेटा, अभी डेट की बात करता हूं, अभी डेट की बात करेंगे जब उस पर आएंगे, थोड़ा सा वेट करिए। अरे बेटा चैप्टर की हेडिंग भी डालेंगे, पहले कॉन्सेप्ट तो समझ। हाँ ये चैप्टर की हेडिंग पे अटके पड़े हैं, बताए नालायक। अरे बेटा अभी सब बताएंगे, पहले चैप्टर तो टॉपिक समझो। बिल्कुल ठीक बात है, चैट में सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं, रिटर्न हो गया या इनकम हो गया, बहुत बढ़िया। अब मेरा सवाल बेटा उल्टा, शेयर होल्डर के लिए तो ये इनकम है, शेयर होल्डर के लिए तो ये इनकम है, बट अब मुझे बताओ, मुझे बताओ ये हमारी कंपनी के लिए क्या बन गया? शेयर होल्डर के लिए तो इनकम बन गया, क्या ये मैं ये बोल सकता हूं हमारी कंपनी के लिए बेटा ये कॉस्ट बन गया? सोचो जरा सोचो, this becomes cost to company. बेटा अपनी कंपनी के लिए तो ये कॉस्ट बन गया ना, फाइनेंशियल एक्सपेंस बन गया। भाई हमने जो पैसा रेज करा उसके बदले ये हमारी कॉस्ट जनरेट हो गई। I hope पहले इतनी बात समझ में आई, पहले बेटा इतना पॉइंट क्लियर है। चलो अब जरा सोच के बताओ, ये हमारी कंपनी के लिए बन गया cost, it becomes a cost to company. तो बेटा क्या मैं बोल दूं, ये मेरे लिए बन जाएगा cost of equity share capital.
बेटा ये हमारे लिए cost of equity share capital बन गया। भाई जो हमने शेयर कैपिटल का पैसा रेज करा उसके बदले मुझे उन्हें डिविडेंड देना है, जो मेरे लिए कॉस्ट है, तो ये cost of equity share capital बन गया। प्यार से बेटा हमने ईएससी बोल दिया। I hope पहले इतनी बात आप सबको क्लियर हो गई है, यहां तक किसी के मन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलो बहुत बढ़िया। अब आ जाओ जरा ये प्रेफरेंस शेयर कैपिटल वालों पर, आ जाओ जरा इन प्रेफरेंस शेयर कैपिटल वालों पर। चलिए बताइए अब जरा आप इन्हें क्या पे करेंगे? सर हम इन्हें पे करेंगे इनका preference dividend. We will pay them preference dividend. बेटा नाम ही उनका प्रेफरेंस है तो प्रेफरेंस डिविडेंड पे करेंगे। अगेन ये प्रेफरेंस डिविडेंड शेयर होल्डर के लिए, जो हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर हैं उनके लिए तो क्या बन गई ये बेटा, उनके लिए तो ये इनकम बन गई। ये प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए तो इनकम बन गई, बट बताइए जरा ये कंपनी के लिए क्या बन गया? फिर से कंपनी के लिए क्या बन गया? कंपनी के लिए, कंपनी के लिए सर, कंपनी के लिए again it is a cost या एक्सपेंस। तो बेटा ये क्या बन गया? कॉस्ट टू कंपनी बन गया। बहुत बढ़िया, शाबाश। अब बताओ जरा अगर ये कॉस्ट टू कंपनी बन गया तो क्या मैं बोल दूं ये मेरे पास बन जाएगा cost of preference share capital. ये दोस्तों हमारे पास बन जाएगा हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का cost. This is a preference share capital cost. बहुत बढ़िया, शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया जी। अब आ जाओ जरा डेट वाले पार्ट पर, आ जाओ जरा डेट वाले पार्ट पर। अब बताइए बेटा डेट वाले पार्ट पर इन लोगों को क्या पे करना है? What do we pay to them? तो डेट पे पहले तो हम पे करेंगे इंटरेस्ट। अब जरा पहले मैं डेट की बात कर लेता हूं क्योंकि कई बच्चे थोड़ा डेट में कंफ्यूजन कर रहे हैं। बेटा डेट का मतलब हम यहां पर अगेन कौन से वाले डेट की बात कर रहे हैं? बेटा हम यहां पर लॉन्ग टर्म डेट की बात कर रहे हैं। अब लॉन्ग टर्म डेट का मतलब हो गया ये हमारा लॉन्ग टर्म लोन हो गया। This is a long term loan. Long term loan आप अपनी कैपिटल में इस्तेमाल करते हो, आप अपने बिजनेस में इस्तेमाल करते हो। So that is how your long term debt work as a capital in the business. पहले तो इतनी बात समझ में आ गई। Long term loan act as a long term capital for the business investment के लिए। अब ये डेट जो है ये किसी भी तरीके का हो सकता है, ये डिबेंचर की फॉर्म में हो सकता है, ये बेटा बॉन्ड्स की फॉर्म में हो सकता है, ये बेटा लोन की फॉर्म में हो सकता है। In any nature it can be. I hope everyone is clear up to this level now.
बेटा अब ये सबको क्लियर है, जो बच्चों को एक दो को डाउट आ रहा था तो I hope पहले यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। चलिए बताइए, इंटरेस्ट पे करा तो अगेन कंपनी के लिए ये क्या बन गया बेटा, ये अगेन बन गया कॉस्ट टू कंपनी, ये अगेन बन गया कॉस्ट टू कंपनी। और ये किस चीज का कॉस्ट बन गया, तो सर ये बन गया कॉस्ट ऑफ डेट, ये हमारे बेटा डेट का कॉस्ट बन गया। कैसा लग रहा है पहले यहां तक आप सबको? यहां तक पहले बेटा सब बच्चों को समझ में आ गया what is this cost of equity, cost of preference and cost of debt, ये तीनों पॉइंट्स क्लियर हो गए, ठीक है सर। अब मुझे एक बात बताओ, अब मुझे एक बात बताओ, क्या ये जरूरी है, क्या ये जरूरी है कि इक्विटी, प्रेफरेंस और डेट इन तीनों का अमाउंट सेम हो? क्या ये जरूरी है कि इन तीनों का अमाउंट हर कंपनी में सेम हो? Is it necessary? बताओ, <coughs> is it necessary क्या ये तीनों सेम हो? Answer is no. भाई इसकी कोई गारंटी थोड़ी है सेम हो, हो सकता है सेम हो भाई, एक वर्स्ट केस पॉसिबिलिटी है कि ये तीनों सेम हो सकते हैं, बट कोई गारंटी नहीं है कि ये सेम होंगे, कोई एश्योरेंस या गारंटी नहीं है ये सेम होंगे। तो बेटा हमने क्या कहा, अब जरा ध्यान से सुनना, अब जरा ध्यान से सुनना, यहीं पर आएगा अब हमारे चैप्टर का बेस। आप अभी थोड़ी देर पहले मुझे बोल रहे थे ना चैप्टर का नाम बताओ, अबे बताते हैं, सब बताएंगे आराम से, थोड़ा हाँ, तसल्ली से पढ़ा करो, इतनी जल्दी क्या है भागने की। हाँ तो लीजिए बेटा, अब हम क्या करेंगे, अब हम इन तीनों एलिमेंट्स को आपस में कर देंगे कंबाइंड। अब हम इन तीनों एलिमेंट्स को आपस में क्या कर रहे हैं बेटा, कंबाइंड कर रहे हैं। तो अब मैंने इन तीनों एलिमेंट्स को कर दिया कंबाइंड। कंबाइंड करके अब मुझे इन तीनों को कंसोलिडेट करना है। मुझे इन तीनों को बेटा क्या करना है, टोटल आउट करना है, इन तीनों को कंसोलिडेट करना है। कंसोलिडेट करने के लिए क्योंकि तीनों के अमाउंट अलग-अलग हैं, क्योंकि तीनों के अमाउंट अलग-अलग हैं, तो बेटा हमने इसको क्या करना पड़ेगा, हमें सबसे पहले इसका, हमें करना पड़ेगा इसका वेटेड एवरेज, क्योंकि मुझे इन तीनों को जोड़ना है बट तीनों के अमाउंट अलग-अलग हैं, तो बेटा इनका निकालना पड़ेगा वेटेड एवरेज। वेटेड एवरेज करने के बाद जो मेरे पास निकल कर आएगा that will be termed as my overall cost of capital. बेटा ये मेरे पास बन जाएगा मेरा ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल, यानी कि हमने जो बिजनेस में पैसा रेज करा, हमने जो बिजनेस में पैसा रेज करा उस पैसे की कॉस्ट कितनी, how much is the cost of that funds. पहले बेटा बात और कॉन्सेप्ट समझ में आया है?
Is everyone clear with the basic concept? सबसे पहले तो मतलब क्या होता है, what is the meaning of the things, ठीक है। अब थोड़ा सा और डिटेल में चले पहले, फिर मैं आपको नोटिंग करवाऊंगा। अभी बिल्कुल आपको नोटिंग करवाऊंगा, सब कुछ नोटिंग करवाऊंगा, so no need to worry. देखिए बेटा, एक छोटू सा हम यहां पर एग्जाम्पल बनाते हैं ताकि आपको और ज्यादा क्लैरिटी आए, ठीक है। मान लो हमारे बिजनेस में इक्विटी का अमाउंट है, हमारे बिजनेस में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है और हमारे बिजनेस में डेट है। हमने इन तीन जगहों से पैसा रेज करा। कितना कितना पैसा रेज करा? मान लेते हैं हमने इक्विटी से थर्टी लाख रुपीस रेज करे हैं, हमने बेटा प्रेफरेंस से दस लाख रेज करे, हमने डेट से कितना ले लिया, ट्वेंटी लाख ले लिया। तो बताइए हमारे बिजनेस के पास टोटल पैसा सिक्सटी लाख रुपीस का है, यानी कि हमने अपने बिजनेस में टोटल साठ लाख रुपए का कैपिटल रेज करा हुआ है। अब जैसा कि हमने अभी देखा बेटा, ये पैसा फ्री में तो आता नहीं है, इस पैसे की क्या है, एक कॉस्ट। अब वो कॉस्ट कितनी है, तो मान लेते हैं इक्विटी का जो पैसा है वो हमें कहता है सर मेरा तो थर्टीन परसेंट का रिटर्न है जो मुझे चाहिए। मैंने कहा ठीक है भाई साहब, आप थर्टीन परसेंट ले लेना। प्रेफरेंस वाले कहते हैं सर हम तो दस परसेंट लेंगे। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। डेट वाले कहते हैं हम तो आठ में ही मान जाएंगे। मैंने कहा ठीक है भाई साहब। अब जरा सोच के बताओ मेरी टोटल कॉस्ट कितनी, अब मुझे इनको कितने कितने पैसे देने हैं, जरा सोच के बताना मुझे इनको कितने कितने पैसे देने हैं। तीस लाख रुपए इक्विटी से लिए, अब जरा सोचना पहले, लॉजिकली सोचेंगे। तीस लाख इक्विटी से लिए इनको थर्टीन परसेंट देना है, तो इसका मतलब दोस्तों इनको तीन लाख नब्बे हजार रुपए पे करने पड़ेंगे हमें। इनको तीन लाख नब्बे हजार एक साल का हमें रिटर्न देना पड़ेगा। पहले इतनी बात समझ में आ गई? हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, इन्हें तीन लाख नब्बे हजार रुपए का पर-, निका-, दी, रिटर्न दिया। बच्चे कह रहे हैं ये परसेंटेज कैसे आया? बेटा ये मैंने अभी नंबर लिया, यही हमें सीखना है कैसे निकलेगा, अभी धीरे धीरे सीखेंगे, अभी तो जस्ट मैंने डायरेक्टली ले लिया, ठीक है बेटा। नोट करने को भी बताऊंगा प्रशांत, दो मिनट रुक जा बेटा। प्रेफरेंस वालों से लिए दस लाख, इनको दस परसेंट देना है, मतलब एक लाख देना है। डेट वालों से लिए बीस लाख बेटा आठ परसेंट पर, यानी कि आठ दूनी सोलह, एक लाख साठ हजार रुपए इन्हें देने हैं। तो बताओ जरा हमें टोटल कितने पैसे पे करने हैं? तो अगर हम टोटल देखेंगे तो बेटा six lakh fifty thousand rupees pay कर रहा है, राइट? बिल्कुल राइट सर। चलो अब मेरी थोड़ी हेल्प कर दो यार प्लीज, अब मेरी हेल्प करो। अब मुझे बताओ as a businessman, as this businessman, इसने बेटा कितना पैसा पे करा, बताओ जरा, बताओ। How much is the cost he has paid?
How much he, how much cost he has incurred? 6.5 lakh is the cost जो इसको एक साल की पड़ेगी। For, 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 for raising 60 lakh का अमाउंट, फॉर रेजिंग 60 लाख का अमाउंट इसको साढ़े छह लाख रुपए साल का देना है। तो बेटा जरा बताना इसको एक साल की कॉस्ट कितनी पड़ी? साढ़े छह लाख का खर्चा हो रहा है, बदले में 60 लाख का कॉस्ट है। तो बताओ जरा कितना परसेंटेज आया बेटा? आपके पास आ रहा है 10.833 परसेंटेज। I hope पहले ये बात समझ में आ गई। वेरी गुड, सब बच्चों ने कैलकुलेट कर लिया, बहुत बढ़िया। अब बताओ जरा ये क्या निकला बेटा? ये हमारे बिजनेस का एवरेज, वेटेड एवरेज वाला कॉस्ट आ गया भाई। पूरा बिजनेस एज अ होल, ध्यान से सुनना, पूरा बिजनेस एज अ होल हमने बिजनेस को कंप्लीट देखा, इसमें इक्विटी, डेट, प्रेफरेंस सब आ गया, सबको मिलाकर ये हमारी कॉस्ट है जिसको हमने नाम दिया कॉस्ट ऑफ कैपिटल, यानी कि ये हमारे बिजनेस की कॉस्ट ऑफ कैपिटल बन गई बेटा। तो हमने यहां पर क्या करा, वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट लगाया, क्योंकि सबके अमाउंट कैसे हैं, अलग अलग हैं। कैसा लग रहा है बेटा अब आपको जल्दी से बताओ कैसा लग रहा है अब आपको समझ में आया पहले बेटा पूरा का पूरा आप पॉइंट? हाँ जी, अब बताइए किसी के मन में कोई डाउट है तो please, anyone having any doubt अभी तक? अभी तक कोई भी डाउट है बेटा? इंडिविजुअली तो अभी सीखेंगे ना, अभी तो हम पहले एक जनरल ओवरव्यू ले रहे हैं बेटा, अभी हम एक जनरल ओवरव्यू ले रहे हैं कि भाई पढ़ना क्या है, ठीक है ना बेटा। परसेंटेज में आएगा ये, परसेंटेज में आएगा नंबर। चलो अब थोड़ा सा अगर हम इसे लिखने की कोशिश करें तो बेटा आप देखिए, अब जरा थोड़ा सा लिखने की कोशिश करें, है ना। आ, बेटा हर साल देना नहीं, बेटा हुसैन कह रहा है इक्विटी वालों को क्या हर साल देना है? तो बेटा आंसर इज यस, इक्विटी वालों को बेटा पेमेंट तो करनी पड़ेगी ना, you have to pay them. भाई ऐसा तो नहीं है कोई भी बंदा फ्री में पैसा दे देगा। अब वो पेमेंट चाहे डिविडेंड की फॉर्म में हो, चाहे वो कैपिटल एप्रिसिएशन की फॉर्म में हो, किसी में भी हो। हमें अभी बात करेंगे बेटा परसेंटेज की। हाँ जी बेटा जतिन, ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल है। चलो अब अगर हम इसको समराइज करें तो बेटा देखिए हमारे चैप्टर का जो नाम है जो हम आपके साथ पढ़ने वाले हैं वो है बेटा कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो जैसा कि मैं हमेशा समझाता हूं, मैं तो भैया दो पार्ट्स बना लूंगा इसके, I will make two parts कि भाई दो पार्ट्स है पूरे के पूरे के।
एक वर्ड आया कॉस्ट। अब now what is meant by the word cost? Cost का मतलब बेटा सीधा सीधा हमारे पास हो गया एक्सपेंस। एक्सपेंस का मतलब हो गया अमाउंट टू बी पेड। ये बेटा हमारे पास क्या हो गया? Amount to be paid. ये वो पैसा जो हमें पे करना पड़ेगा फॉर गेटिंग एन आइटम। किसी भी आइटम को लेने के लिए मुझे उसके बदले क्या करना पड़ता है? कुछ खर्चा करना पड़ता है। किसी भी आइटम को लेने के लिए हमें बेटा कुछ खर्चा करना पड़ता है। तो ये तो पहली बात हो गई। बेटा अभी सबके डाउट्स लेता हूं, दो मिनट रुक जाओ, ठीक है, अभी सबके डाउट्स लूंगा। ओके, फिर कैपिटल क्या हो गया? कैपिटल हो गया बेटा amount which is, which is required from, या which is, ऐसा लिखते हैं बेटा, which is, which is raised from various sources, जो हमने अलग-अलग सोर्सेज से बेटा पैसा रेज करा। एग्जाम्पल, हमने इक्विटी शेयर से रेज करा, हमने प्रेफरेंस शेयर से रेज करा, हमने डेट से रेज करा। अब अगर मैं इन दोनों वर्ड्स को बेटा क्लब टुगेदर कर दूं, if I club together the two words, इन दोनों शब्दों को हम जोड़ दें तो बताइए जी हमारे पास इसका मतलब क्या आ जाएगा? तो इसका मतलब हमारे पास बन गया it is the weighted average. ये बेटा हमारे पास क्या बन जाएगा? Weighted average of cost of various sources from which capital is raised. भाई जो भी हमने पैसा रेज करा अलग-अलग सोर्सेज से, उन सबका वेटेड एवरेज कर दें तो बेटा ये हमारे पास क्या बन गया? Cost of capital. अब मुझे एक बात और बताओ जल्दी से, मुझे एक बात बेटा और बताओ जल्दी से, बताना सोच के, थोड़ा सोच के मुझे बताना बेटा, सोच के। क्या मैं ये बोल सकता हूं ये मेरा मिनिमम अमाउंट कॉस्ट है जो मुझे कमाना पड़ेगा? अगर मुझे अपना बिजनेस चलाना है अच्छे तरीके से तो ये मेरा मिनिमम कॉस्ट है जो मुझे कमाना पड़ेगा। भाई देखो मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे पास तीन लोग हैं, इक्विटी वाले हैं, प्रेफरेंस वाले हैं, डेट वाले हैं। इक्विटी को कम से कम तीन लाख नब्बे हजार रुपए देने हैं, प्रेफरेंस वाले को एक लाख रुपए देने ही देने हैं और डेट वाले को एक लाख साठ हजार देने हैं। भाई ये तो मेरा मिनिमम है ना, इतना तो मुझे कमाना ही पड़ेगा।
अगर मैंने इतना कमाया तो ठीक है, अगर नहीं कमाया तो बेटा हमारी कंपनी को नुकसान हो जाएगा, उसकी वैल्यू मार्केट में डाउन हो जाएगी, नेगेटिविटी आएगी। यस और नो, जल्दी से सोच के बताओ भाई। जिसको उसका रिटर्न नहीं मिलेगा वो तो बेटा चीची करना शुरू कर देगा, भाई साहब आप तो मेरा रिटर्न ही नहीं दे रहे, आप मेरे पैसे नहीं दे रहे, आप मेरे पैसे नहीं दे रहे। सोच के बताओ, यस और नो, यस और नो। तो बेटा यानी कि, यानी कि ये वो चीज हो गई जो मेरे को कम से कम मिनिमम कमानी है। तो बेटा इसको हम इस वजह से दूसरे शब्दों में बोल देते हैं, in other words, in other words अगर मैं इसको दूसरे शब्दों में बोलूं तो अपन क्या बोल सकते हैं, it is the minimum rate of return, it is the minimum rate of return to be generated, to be generated. भाई जो मुझे जनरेट करना पड़ेगा ऑन the capital, भाई ये मुझे अपना बिजनेस करके मिनिमम रेट जनरेट करना पड़ेगा। I hope पहले बेटा यहां तक की बात सबको समझ में आई। अब मैं आप में से कुछ बच्चों के डाउट्स ले रहा हूं जो आपके आ रहे हैं। अब आप बच्चे बेटा तब तक बाकी बच्चे बेटा ये नोट करना शुरू कर दीजिए, यहां से आपको नोट करना है। तो सबसे पहले ये वाली स्लाइड नोट करनी है, आप नोटिंग करना शुरू करिए, तब तक मैं कुछ बच्चों के डाउट्स ले रहा हूं, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है कि सर हमने सारा पैसा डेट से क्यों नहीं लिया, है ना। हाँ, मनबीर पूछ रहे हैं सर हम तो डेट से ही ले लेते, डेट सबसे सस्ता पड़ रहा है, why we have not taken from the debt. तो बेटा सारा पैसा कभी भी लोन से नहीं आता। क्यों नहीं आता बेटा? वो इसलिए नहीं आता क्योंकि कोई भी पर्सन आपको हंड्रेड परसेंट लोन नहीं देगा, है ना, कोई भी पर्सन नहीं देगा। इसके पीछे के रीजंस हम इसके आगे वाले चैप्टर में सीखेंगे, जब हम कैपिटल स्ट्रक्चर सीखेंगे कि भाई कैपिटल का स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, उसमें कितना लोन होना चाहिए, कितना इक्विटी होना चाहिए, कितना प्रेफरेंस होना चाहिए, ये कैसे डिसाइड होता है, ये कैसे काम करते हैं, ये कौन करता है, वो सब हमारे पास होगा। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई, ठीक है जी। अच्छा sir, getting an item means, बेटा गेटिंग एन आइटम का मतलब है किसी भी आइटम को एक्वायर करने के लिए, से फॉर एग्जांपल आपको बेटा मार्केट में जाके समोसा खाने का मन करा, तो आपको अगर समोसा खाना है तो उसके बदले you have to pay the money, तो वो जो आपने पेमेंट करी समोसे के बदले वो आपकी क्या बन गई, कॉस्ट बन गई। So that is the meaning, ठीक है। चलो आ, उसके बाद है debt required compulsory payment. Yes बेटा sir, payment of dividend mandatory. बेटा देखो उज्जवल, मैंने आपको पहले भी बताया पेमेंट ऑफ डिविडेंड इक्विटी को मैंडेटरी नहीं है, बट एक बात बताओ, आपने इक्विटी से पैसा ले लिया, उसे रिटर्न नहीं दोगे तो क्या चलेगा? वो शांति से बैठ जाएगा। अगर ऐसा है तो उज्जवल एक काम कर, मैं ना कल एक कंपनी बनाता हूं जिसमें तू मेरे को इक्विटी का सारा पैसा दे दे, काम मैं करूंगा, प्रॉफिट मैं घर में ले जाऊंगा, तेरे को दूंगा नहीं, क्योंकि तुझे तो अपने रिटर्न से मतलब ही नहीं है, इक्विटी को डिविडेंड देना जरूरी नहीं है, तो मैं तुझे देता ही नहीं, बात खत्म, तू शांति से बैठा रहा अपना पैसा मुझे देके। क्या तू एग्री कर जाएगा इस बात को? आंसर is no, ठीक है बेटा।
अमन आपका डाउट भी बेटा सेम है, राहुल आपका डाउट भी सेम है, है ना, और कुछ भी जो बच्चा ही है उसका भी डाउट ऑलमोस्ट सेम ही है, है ना। तो I hope पहले इन सबको समझ में आ गया, है ना। चलो, कंपनी लॉ के according debt equity two is to one होना चाहिए। अ, ऋषि आनंद बिल्कुल गलत कह रहे हो बेटा, कंपनी लॉ में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है कि डेट इक्विटी वन टू इज to one होना चाहिए। ये तो हमने एक जनरल ट्रेंड बनाया है, इसके पीछे का रीजन क्या है वो हम आपको जब रेशियोज का चैप्टर पढ़ाएंगे तो डिटेल में बताएंगे, ठीक है बेटा। हाँ सर, मतलब इक्विटी तो कुछ देना ही पड़ेगा। बिल्कुल बेटा, इक्विटी को तो देना ही पड़ेगा ना। हाँ चलिए, यहां तक हो गया मेरे ख्याल से कॉपी सबका, एवरीवन डन I guess. अब इसके बाद बेटा आपको ये वाला कॉपी करना है, ये वाला डायग्राम कॉपी करना है बेटा, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से बेटा, जल्दी से करिए फटाफट से। बिल्कुल हो सकता है बेटा नो मोर, वो हम धीरे धीरे लेकर आएंगे बेटा, वो हम धीरे धीरे लेकर आएंगे। <coughs> साजिद भाई ऐसे मत कर, जल्दी जल्दी कर बेटा। साजिद बेटा जल्दी जल्दी फटाफट से बेटा, ये जल्दी कर जल्दी कर, ये ले तेरा रह गया, जल्दी कर। हाँ बेटा जल्दी कर फटाफट साजिद, जल्दी कर बेटा, ये वाली स्लाइड फटाफट से, शाबाश। कॉपी फास्ट फास्ट बेटा, इतना स्लो स्लो है मैं नहीं खेल रहा, है ना बेटा। दीपक कोई बात नहीं, मेरे को पता है बेटा कहां पर क्या करना है, है ना, मुझे पता है बेटा। निगुन मुझे भी पता है बेटा, थोड़ा सा वेट करो, है ना बेटा, हो जाएगा निगुन, हो जाएगा, है ना। मैं आपको ना सब कुछ करवाऊंगा, मेरे को पता है कहां पर कितना टाइम लगाना है, ठीक है, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। चलो अब आ जाओ बेटा ये वाली स्लाइड पर फटाफट से, जल्दी जल्दी से कॉपी करो फटाफट, शाबाश, जल्दी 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 जल्दी, शाबाश, जल्दी से नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड। बेटा जतिन आपकी चॉइस है बेटा, जो आपको पीडीएफ मिलेगा वही आपको हार्ड बुक में भी मिलना है, तो आपकी चॉइस है बेटा, जैसे आपको अच्छा लगे, ठीक है। हाँ जी बेटा बिल्कुल हो जाएंगे विशाखा। बेटा अशोक यही तो पॉइंट है ना कि हमें पहले से इस तरीके से बिजनेस करना पड़ेगा ताकि हमारे पास ये काम हो, समझ गए अशोक? तभी तो हम कह रहे हैं ना हमें ये मिनिमम कमाना ही पड़ेगा, समझ गए बेटा, ये मिनिमम कमाना पड़ेगा। बेटा दीपक वो तो जब आप लोगे तो आपको पता चल जाएगा बाद में बेटा। आ, बेटा प्रवीण आप गलत कह रहे हो, कॉस्ट ऑफ इक्विटी बेटा बिल्कुल आता है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी बिल्कुल आता है। वो कैसे आता है जब मैं कॉस्ट ऑफ इक्विटी की डिटेल बताऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा। अभी कॉस्ट ऑफ इक्विटी का ना बेटा वो पूरा डिटेल बताऊंगा, है ना। हाँ जी बेटा यश मुझे पता है ये सब हो जाते हैं, बट कुछ चीजें मुझे आ, करवानी होती है नोट जो जरूरी होती है, इसलिए मेरे को वो कॉपी करवाना है तो करवाना है, है ना। प्रवीण बेटा आपको मैंने बता दिया।
नहीं बेटा मुर्तजा, ये अलग चीज है बेटा, ये अलग चीज है। चलिए I hope बेटा पहले यहां तक कॉपी हो गया, जल्दी से जल्दी से जल्दी से बेटा हो गया कॉपी। बेटा समरी बुक सब आपको यहीं पर मिलेगा मिलिंद, आपको कुछ भी कुछ परचेज नहीं करना, you will get everything right over here itself, ठीक है बच्चा। अनुपम बेटा क्या पूछ रहे हो, मेरे को डाउट नहीं समझ आ रहा आपका। हाँ जी बेटा अभी करवा रहा हूँ, करवा रहा हूँ कुशल, एक बार पहले ये जल्दी से ये वाला नोट करो ना बच्चा, ये वाला, ये वाला नोट करो बेटा जल्दी से। चलिए यहां तक डन बच्चा लोग, एवरीवन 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 जल्दी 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 शाबाश। हेलो बच्चा लोग फटाफट फटाफट फटाफट। बेटा अशोक अभी बात करेंगे दोस्त, अभी बात करेंगे, थोड़ा सा वेट कर, है ना। अमित बेटा बात करेंगे, बात करेंगे, टेंशन मत लो अमित, अमित अशोक अभी थोड़ा सा वेट करो बेटा, जब हम कॉस्ट ऑफ इक्विटी के टॉपिक पर आएंगे ना तो आपको पूरी डिटेल बताएंगे। अभी तो बेटा जस्ट मैंने एक इंट्रो दिया है छोटा सा, समझ गया मेरी बात। अभी हम इन तीनों की डिटेल में चलेंगे, अभी इनकी बहुत सारी डिटेल्स है जो मेरे को आपको पढ़ानी है, समझ गए। अभी इनकी बहुत सारी डिटेल्स है जो बेटा आपको पढ़ानी है। चलिए मेरे ख्याल से बेटा यहां तक का सारा काम डन हो गया। एवरीवन डन, एवरीवन डन, जल्दी से बताइए, जल्दी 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 प्लीज, फटाफट फटाफट। हाँ जी बेटा बिल्कुल अनुपम बिल्कुल, अब ठीक है आपकी बात समझ में आ गई मुझे, है ना। हाँ जी बेटा मुर्तजा सेम ही चैप्टर होगा। लोन बेटा डेट वाले में जाएगा, मैंने पहले ही बता दिया। चलो I guess यहां तक सबका डन हो गया। चलो बहुत बढ़िया, ये एग्जाम्पल जल्दी से करो फिर मैं आगे बढ़ता हूं। जल्दी से बेटा ये एग्जाम्पल नोट कर लीजिए फटाफट से फटाफट से फटाफट से, फिर मैं आपके साथ चलूंगा और आगे। जल्दी से पहले ये एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, फिर मैं आपके साथ बढ़ जाऊंगा और आगे। अरुण बेटा कुछ तो छोड़ दे, कहीं तो, कहीं तो छोड़ दो बेटा, बार बार एक ही डाउट पूछे जा रहा है भाई, कहीं तो जीने भी दो, हर जगह डाउट ही पूछोगे। हिमांशु बेटा कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को बेटा थोड़ा सा टाइम दे, मैंने कहा ना मेरा थोड़ा सा पढ़ाने का थोड़ा सा सिस्टम है, थोड़ा सा मुझे टाइम दे बच्चा।
चलो डन हो गया। Hello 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 everyone everyone everyone, जल्दी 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 बता दो जी। चलो बेटा all set, all set, all set, all set. चलो all good to go now, all good to go. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, ऑल गुड टू गो। चलो अब मैं थोड़ा सा ना वापस से फर्स्ट वाले पेज पर आ रहा हूं, इसमें एक दो चीजें और बताता हूं छोटी छोटी, ठीक है। चलिए इधर देखिए, देखो बेटा हमने लिखा cost of equity share capital, इसको ना हम प्यार से बोल देते हैं के ई। पहले वर्ड समझ में आया के हम कॉस्ट के लिए रिप्रेजेंट करेंगे। जब हमने लिखा ई, इसका मतलब this is cost of equity share capital. तो बताइए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के लिए क्या बन जाएगा सर? ये बन जाएगा K P, that is cost of preference share capital. Similarly cost of debt के लिए बन जाएगा बेटा कैपिटल के और नीचे छोटा डी, हम इसको छोटा डी यहां लिख देंगे, तो ये बन जाएगा बच्चा के डी। तो यानी कि अगर हम कैपिटल की कॉस्ट की बात करें तो तीन पार्ट हो गए, एक कॉस्ट ऑफ इक्विटी यानी कि के ई, एक हो गया cost of preferential capital K P, और एक हो गया बेटा cost of debt that is K D. I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। फिर एक हमारे पास होता है वेटेड एवरेज वाला। अब वेटेड एवरेज वाला क्या बन जाएगा, ये हमारे पास कहलाता है ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो इसको हम नाम देंगे बेटा के ओ, ये हमारे पास बन जाएगा K O, overall cost of capital. I hope पहले बात समझ में आ गई। चलिए जल्दी से पहले इन चार वर्ड्स को भी साथ साथ लिख लीजिए बेटा। लाइव स्पीड, लाइव क्लास में ऑप्शन नहीं होता, रिकॉर्डेड में ऑप्शन मिलेगा। जानवी बेटा आप लाइव में अगर आपने स्पीड बढ़ा दी, मान ले जानवी तूने लाइव क्लास की स्पीड बढ़ा दी या तूने कम कर दी, तो मैं जल्दी जल्दी धीरे धीरे कैसे बोलूंगा, मुझे कैसे पता जानवी ने स्पीड बढ़ाई है तो मुझे जल्दी जल्दी बोलना है, तो बेटा वो पॉसिबल नहीं है, है ना। चलो आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ जाते हैं बेटा, ठीक है। चलो लेट्स मूव ऑन। अब आते हैं बेटा, अब हम चलते हैं अपने सबसे पहली डिटेल में। तो हमारे चैप्टर का ओवरव्यू तो आपको समझ में आ गया कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या है। बेटा हमने इस चैप्टर में पढ़ना है कि कैपिटल जो है उसके कितने सोर्सेज है, तो there are three sources, equity, preference और डेट। अब आज हम सबसे पहले आपके साथ जो स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे बेटा कॉस्ट ऑफ डेट। तो तैयार है मेरे दोस्त सारी की सारी कहानी के लिए? तैयार है मेरे दोस्त सारी की सारी कहानी समझने के लिए? बताइए जी, एवरीवन रेडी?
तो चलिए अब मैं आपके साथ चलता हूं और सबसे पहले समझाता हूं कि आखिरकार ये कॉस्ट ऑफ डेट क्या होता है, इसमें क्या-क्या मुद्दे हैं, इसमें क्या-क्या पॉइंट है। ठीक है बच्चा, चलिए इधर देखिए बेटा जल्दी से फटाफट। तो अब हम आपके साथ बात करेंगे हमारे कॉस्ट ऑफ डेट को लेकर। चलिए आइए बेटा जल्दी से हम यहां पर कॉस्ट ऑफ डेट की बात करते हैं। ठीक है किरण बेटा अभी बताऊंगा, सारी बातें बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कर बच्चा। अभी ना मेरे पास क्या होगा, थोड़ा सा तरीका मैं क्लास में हल्का फुल्का अलग रखूंगा, उसके बाद क्या होगा बाद में जब आप बुक से करोगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है, वो मैं सब कुछ क्लियर आपको करवाऊंगा, वो मेरा काम है, मेरे लिए छोड़ दो। चलिए कॉस्ट ऑफ डेट, ठीक है, चलो आ जाओ। अब जरा मुझे बताओ, सबसे पहले हमने इन डेट वाले लोगों के लिए कुछ कुछ बातें करी, तो बताओ जरा क्या क्या बातें करी बेटा, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ बेटा हमने क्या क्या बातें करी, बताओ जी। सबसे पहले बेटा, सबसे पहले अच्छा अब ये क्या काम करना है, अब ये जो मैं लिख रहा हूं ये आपको साथ साथ नोट करना है। ठीक है बच्चों, अब आपको साथ साथ नोट करना है ये वाला जो मैं लिख रहा हूं। ठीक है, चलो देखो, जो डेट होता है वो हो गया लोन, बॉन्ड, डिबेंचर्स, ये सब चीजें। अब आप मुझे बताओ, अगर मुझे इनको पेमेंट करनी है तो इनको पे क्या करते हैं? सर टेक्निकली आप इनको इंटरेस्ट पे करते हो, तो पे इंटरेस्ट टू देम, आप इन्हें बेटा क्या पे करते हो? इंटरेस्ट पे करते हो। बहुत बढ़िया, चलो अगला बताओ बेटा, अब जो इंटरेस्ट होता है वो कौन सी वैल्यू पर पे होता है बेटा? On what value your interest is paid? तो interest is paid on the basis of face value, on the basis of face value. बहुत बढ़िया, आप या तो इसे फेस वैल्यू पर पे करते हो या आप इसे लोन के अमाउंट पर पे करते हो। भाई अगर आपके पास लोन चल रहा है, कोई बॉन्ड्स या डिबेंचर नहीं है, तो उस केस में तो लोन का अमाउंट होता है, और अगर कोई सिक्योरिटी है जैसे बॉन्ड्स हो गया, डिबेंचर्स हो गए, तो उस केस में फेस वैल्यू हो जाता है। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। चलो अब आपने बचपन में ये पॉइंट पढ़ा होगा, आप मुझे बताएंगे बेटा ये जो इंटरेस्ट होता है ये क्या होता है? Is it a charge against profit और एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, है ना? एप्रोप्रिएशन नहीं बोला मैंने, एप्रोप्रिएशन ऐसे बच्चे ऐसे ही बोलते ना, एप्रोप्रिएशन। तो बताओ बेटा ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है या एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होता है? बताइए जी बताइए। सब बच्चे कह रहे हैं सर ये चार्ज होता है। घोस्ट आए हैं, कह रहे हैं आपकी वजह से 73 मार्क्स आए थे F M E F M में। Thank you बेटा, थैंक यू सो मच। चलो ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, किसी की जबान लप लप आई है ना। चलो बहुत बढ़िया। तो बेटा यहां पर हम लिख देते हैं interest is charge against profit.
अब सर ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? What is the meaning of this word called charge against profit? Sir इसका मतलब थोड़ा सा और डिटेल में बताओ। मैंने कहा चलो अब हम इसका मतलब बेटा डिटेल में आपके साथ समझे। चलो लेट्स मूव ऑन एंड इसका मतलब अब हम आपके साथ डिटेल में समझते हैं पहले, फिर हम वापस अपनी फर्स्ट स्लाइड पर चलेंगे। तो अब मैं आपके साथ एक छोटू सा एग्जाम्पल बनाता हूं ताकि आपको बेटा पूरी की पूरी चीजें समझ में आए, ठीक है। हाँ बेटा अभी सारी बातें आप सब बच्चों, आप सबको तो सब कुछ पता करे, इस टैक्स इसके बाद लगता है, कंपनी को देना ही पड़ता है, प्रॉफिट हो या ना हो, पी एंड एल में डेबिट होता है, क्या बात है, सबको सब कुछ पता है, मेरी तो जरूरत ही नहीं है। अबे नलायक इधर सुन, हाँ इधर सुन नलायक, हाँ ये अलग ही लेवल के खिलाड़ी हैं हमारे सारे बच्चे। चलो इधर देखो, देखो हमारे साथ ना कई बच्चे हैं, तो हमारे साथ एक जतिन है। आइए जरा जतिन की बात करते हैं। जतिन और कौन है हमारे साथ, और कौन है हमारे साथ? साजिद। ये दो बच्चे हैं। तो देखो बेटा मैं अब आपको जतिन और साजिद की कहानी सुनाने वाला हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। जतिन ते साजिद, हम दो बच्चों की कहानी अब आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। ये जतिन और साजिद है ना, जतिन और साजिद बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, दोनों बहुत अच्छे बच्चे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं, है ना। दोनों ही एक बिजनेस करते हैं, दोनों का एक सेम बिजनेस है भाई साहब, दोनों बच्चों का सेम बिजनेस है। पहले आप समझ रहे हो कितनी गहरी दोस्ती है, बिजनेस भी एक जैसा ही खुला हुआ है दोनों नालायकों ने। तो अब जरा देखिएगा ये दोनों कैसा क्या क्या बिजनेस करते हैं और कैसे कैसे ये कमाई करते हैं। तो यहां पर हम लिखते हैं जतिन और यहां पर हम लिखते हैं साजिद का काम, ठीक है। देखिए बेटा ये जो दोनों बिजनेस करते हैं ना, बिजनेस, हम तो बिजनेस भी नहीं बोलते, ये तो बिजनेस करते हैं, बिजनेस है ना। तो देखिए बेटा ये दोनों ने अपने अपने बिजनेस में सेल्स करी, मान लेते हैं दोनों ने दो दो हजार रुपए की सेल्स करी एक दिन में या महीने में, जो मर्जी मान लो, ठीक है। तो बिजनेस करा बेटा, दोनों ने अपनी अपनी सेल्स करी। अब सेल्स करेंगे तो ऑब्वियसली उसमें से वेरिएबल कॉस्ट पे करेंगे। तो बेटा मान लेते हैं इन्होंने वेरिएबल कॉस्ट पे कर दिया, मान लो सात सौ सात सौ रुपए, दोनों ने सेवन हंड्रेड का बेटा वेरिएबल कॉस्ट पे कर दिया, बहुत बढ़िया जी। अब बताइए क्या होगा बेटा इसके बाद? सर इसके बाद जैसे ही ये माइनस करेंगे तो हमारे पास निकल कर आता है जिसको हम बोलते हैं बेटा कंट्रीब्यूशन। तो इसने भी तेरह सौ जनरेट कर लिए, इसने भी थर्टीन हंड्रेड जनरेट कर लिए। I hope पहले बात समझ में आ गई, ठीक है। चलो नहीं बेटा ये एग्जाम्पल नोट नहीं करना, बस वो पहले वाला करना था, अभी रुक जाओ, ठीक है। चलो अब कंट्रीब्यूशन में से आप क्या माइनस कर दोगे, आप माइनस कर दोगे अपनी फिक्स्ड कॉस्ट। तो बेटा इन्होंने अपनी फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर ली, मान लेते हैं तीन सौ तीन सौ रुपए की इनकी फिक्स्ड कॉस्ट माइनस हो गई। आप देख रहे हो भाई गहरी दोस्ती देख रहे हो बेटा, बिजनेस बिल्कुल सेम डिट्टो कॉपी पेस्ट, मतलब कोई इधर उधर जरा सा ऊंच नीच का पापड़ा नहीं खेल रहे, बिल्कुल एकदम सेम टू सेम।
अब जैसे ये माइनस करा तो इनके पास जनरेट हो गया बेटा प्रॉफिट। उस प्रॉफिट को हम टेक्निकली बोलते हैं EBIT। इसका मतलब earning before interest and tax. अभी इसमें इंटरेस्ट और टैक्स वगैरह कोई एडजस्ट नहीं है उसके अलावा। तो इसने भी हजार रुपए कमा लिए, इसने भी बेटा हजार रुपए कमा लिए। क्या पहले बच्चा बात समझ में आ गई? चलो बहुत बढ़िया। अब इसके बाद क्या हुआ, इसमें से सबसे पहले बेटा क्या पे होगा, इंटरेस्ट। अब देखो जतिन जो है ना, जतिन ने कहा भाई देखो ऐसा है, मैं तो लोन वोन में विश्वास नहीं रखता, मैं कोई लोन वोन में उधार उधार में किसी का नहीं रखता, तो मेरे पास तो सारा पैसा अपना लगा हुआ है, अपने बिजनेस का, यानी कि इक्विटी वालों का लगा हुआ है, मैं किसी उधार उधार में विश्वास नहीं रखता, तो मेरा तो इंटरेस्ट हो गया जीरो, नील बटे सन्नाटा। मैंने कहा ओके। जबकि साजिद कहता है सर मैंने तो लोन लिया हुआ है। मैंने कहा अच्छा साजिद बता तेरा इंटरेस्ट कितना जाता है? कहता है सर मेरा इंटरेस्ट जो जाता है मान लो दो सौ रुपए का जाता है। मैंने कहा ओके साजिद डन। अब बताओ ये दोनों अपना अपना यहां पर अमाउंट बेटा माइनस कर देंगे। जैसे ही ये माइनस करेंगे अब इनके पास आ गया अर्निंग बिफोर टैक्स, तो इसके पास बचे एक हजार और इसके पास बचे आठ सौ, राइट। इन दोनों के पास इतने बाद इतने पैसे बच गए। चलो बहुत बढ़िया। अब जैसे ये आगे बढ़ने लगे वैसे ही हमारे एफएम मिनिस्टर जी आ गए, फाइनेंस मिनिस्टर। फाइनेंस मिनिस्टर आके बोलते हैं अरे कित्थे चलिए हुण कित्थे चलिए, पहले मेरे टैक्स तो दीजिए। तो इन्होंने कहा लो जी लो टैक्स ले लो जी, हमने कब मना करा है। तो इन दोनों बच्चों ने टैक्स की बात करी। तो टैक्स बेटा कितना मान लेते हैं, इनका जो टैक्स है वो थर्टी परसेंट पर लगता है। तो भाई इससे तीन सौ रुपए ले लिए और इससे दो सौ चालीस ले लिए। एम आई राइट? जल्दी से बताओ बेटा। इससे तीन सौ रुपए लिए, इससे दो सौ चालीस लिए। तो बताना अब जरा आपके पास अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना, तो इसके पास बचे सात सौ और इसके पास बचे five hundred sixty. Am I clear up to this level बच्चा लोग? जल्दी से मुझे बता दीजिए, am I clear up to this level? यहां तक पहले बेटा सबको समझ में आ गया कि आफ्टर टैक्स दोनों के पास कितना कितना पैसे बच गए। चलो अब थोड़ा सा इसका डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। तो तैयार मेरी दोस्त? चलिए अब जरा थोड़ा डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। अब मेरे को एक बात बताओ, जरा मेरी एक बात बताओ <coughs> बेटा, दोनों का बिजनेस सेम, दोनों का सब कुछ सेम चल रहा था, सब कुछ ठीक चल रहा था, बट फिर भी दोनों के केस में बेटा ये टैक्स में देख रहे हो डिफरेंसेस आ गए।
Are you able to see दोनों के बीच में बेटा टैक्स में डिफरेंसेस आ गए? बताना जरा कितने का डिफरेंस आया। तो टेक्निकली इन दोनों में टैक्स में सिक्सटी रुपीस का डिफरेंस आ गया भाई साहब। दोनों के टैक्स के बीच में बेटा सिक्सटी रुपीस का डिफरेंस आ गया। जतिन ने टैक्स दिया तीन सौ, जबकि साजिद ने टैक्स बेटा कितना दिया दो सौ चालीस का। <clears throat> सिक्सटी रुपीस साजिद ने कम टैक्स पे करा। बात तो ठीक है सर। अब कौन मुझे बताएगा, कौन मुझे ये जवाब देगा कि भाई साजिद ने टैक्स कम क्यों पे करा, साजिद का टैक्स कम क्यों हुआ, वाई? सबसे पहले तो why, why the tax is reduced. तो टैक्स इज रिड्यूस्ड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ड्यू टू द इंटरेस्ट। भाई इसने एक एक्स्ट्रा खर्चा क्लेम कर लिया, इसने एक एक्स्ट्रा खर्चा क्लेम कर लिया जिसकी वजह से इसका टैक्स कम हो गया। तो बेटा बताओ, क्या मैं बोलूं, क्या मैं बोलूं इसकी वजह से हमारा टैक्स सेव हो गया, इसकी वजह से टैक्स बेटा हमारा सेव हो गया? जल्दी से बताइए। चलो शाबाश, बताओ जरा कितना टैक्स सेव करा भाई ने? सर सिक्सटी रुपीज सेव करा। सर ये सिक्सटी रुपीज कैसे कैलकुलेट हुआ? तो जरा सोचो, इस भाई ने दो सौ रुपए का खर्चा डाला, दो सौ रुपए का खर्चा एक्स्ट्रा क्लेम करा जिस पर थर्टी परसेंट का सेविंग हो गया, यानी कि सिक्सटी रुपीज की saving. Do you all agree with this statement? Do you all agree with my statement बेटा? दो सौ रुपए का खर्चा करा जिस पर थर्टी परसेंट का टैक्स बच गया, तो इसका मतलब सिक्सटी रुपीज इस इंटरेस्ट की वजह से बचे। ये सिक्सटी रुपीज का जो टैक्स बचा ये इंटरेस्ट की वजह से बचा, बाकी कोई टेंशन नहीं है। यस सर, बिल्कुल ठीक बात है, बहुत बढ़िया। तो जरा बच्चों मुझे सोच के बताओ, अब आप मुझे सोच के बताएँगे तो कंपनी के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें, अगर हम कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप मुझे बताइए कंपनी को इंटरेस्ट कितना पड़ा? What is the company का इंटरेस्ट? जल्दी से सोच बताओ, जल्दी से सोच के बताओ, कंपनी को इंटरेस्ट की कॉस्ट कितने की पड़ी? बताओ जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ कितने की कॉस्ट पड़ी?
बच्चे कह रहे हैं 140 की पड़ी। बहुत बढ़िया, शाबाश, अति उत्तम, बहुत बढ़िया। भाई देखो, कंपनी कहेगी 200 रुपए पे करे थे, बट इस 200 रुपए में से 60 रुपीस का टैक्स बच गया, तो हमारे पास टेक्निकली जो खर्चा पड़ा वो 140 का पड़ा। हमें जो टेक्निकली बेटा खर्चा पड़ा वो 140 का पड़ा। बहुत बढ़िया। अब जरा सोच के बताना मेरे दोस्त, ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से, जादू होने वाला है, जादू। सर इन दोनों में जो गैप है वो यही तो है, चेक करना। अरे हाँ सर, इन दोनों का गैप भी तो 140 है, क्योंकि टैक्स एडजस्ट हो गया। ये 200 रुपए यहां पर थे, बट इसने टैक्स 200 रुपए में से 60 रुपए बचा दिया, तो नेट नेट 140 का गड़बड़ हुआ। तो देखिए इन दोनों का डिफरेंस भी 140 है, क्योंकि बाकी सारी आइटम एब्सोल्युटली सेम थी। ठीक है, अभी और चलते हैं, अभी खत्म नहीं हुआ, अभी तो देखते जाओ मजेदार। चलिए यहां तक पहले इतनी बात मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी आपको। थोड़ा इसको और डिटेल में देखते हैं। आइए अब जरा 140 के ऊपर थोड़ी और गहन विचार विमर्श करते हैं। आइए जरा इस 140 के ऊपर थोड़ी और चर्चा कर लेते हैं। अगर मैं इस 140 की थोड़ी और चर्चा आपके साथ करूं तो बेटा जरा सोचिए, क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं? क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं? ये 200 का 70% हो गया। सोचो 30% टैक्स बच गया, यानी कि 60 रुपए बच गए, तो टेक्निकली 200 का बेटा 70% हो गया। Do you agree with this? Do you agree with this? मैंने बेटा 30% टैक्स हटा दिया। या मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूं, 200 इंटू 100 में से 30% आपने टैक्स हटाया, आपने 100 में से 30% टैक्स हटाया। चलो योगेश कह रहे सर नेट इंटरेस्ट से समझ नहीं आया। योगेश बेटा सुन, आपने इंटरेस्ट पे करा 200, ये बात ओके है। एज अ ऑर्गेनाइजेशन आपने 200 रुपए का इंटरेस्ट पे करा, बट इस इंटरेस्ट की वजह से आपका टैक्स में 60 रुपए बच गए। इस इंटरेस्ट की वजह से, क्योंकि आपने एक्स्ट्रा खर्चा क्लेम करा, तो आपका बेटा टैक्स के 60 रुपए बच गए। तो यानी कि आपकी पॉकेट से 200 रुपए गए, 60 रुपए का सरकार से टैक्स बचा लिया, तो नेट नेट आपको 140 की तो कॉस्ट पड़ी। नेट नेट आपको 140 की कॉस्ट पड़ी। अब 140 हमने कैसे निकाला? 200 माइनस 60, या आप इसको 200 इंटू 70% भी लिख सकते हो। ठीक है दोस्त, फिर 70% कैसे निकाल सकते हैं? 100 माइनस 30, भाई टैक्स आपने एडजस्ट कर दिया इसमें।
फिर आप इसको क्या कर सकते हो, आप इसको बेटा ऐसे भी कर सकते हो 200 सौ into one minus point three zero, या मैं अगर इसको लिखूं तो बेटा ये मेरा था इंटरेस्ट और ये मेरा हो गया टैक्स का रेट। तो देखिए आपके पास सबसे पहले एक इक्वेशन सी यहां पर तैयार हो गई, आप चेक कर लीजिए, ये आपकी नेट इंटरेस्ट कॉस्ट हो गई। I hope पहले बात समझ में आ गई। हाँ बेटा प्रॉफिट तो कम हुआ, बट प्रॉफिट तो 140 से कम हुआ ना, खर्चा 200 का था क्योंकि 60 तो टैक्स बच गया, यही तो मैंने बताया। प्रॉफिट 140 से कम हुआ क्योंकि 200 का खर्चा था, बट इसने 60 रुपए बचा दिए, तो प्रॉफिट तो 140 से ही एडजस्ट हुआ ना बेटा, तो 60 रुपए यानी कि आपके बच गए हैं टेक्निकली। तो I hope पहले इतनी बात अब आपको समझ में आ गई, ठीक है बच्चा। चलो चलो इसको एक और तरीके से बताता हूं, घबराओ मत, घबराओ मत, मैं हूं ना, एक और तरीके से आओ जरा, यहां पर मैं एक और, और करके एक और तरीका भी बताता हूं। देखो बेटा अब इस वाले से चलते हैं, हमने लिखा 200 माइनस सिक्सटी, सर क्या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 200 माइनस 200 का 30%। बेटा ये 60 कैसे निकाला था, 200 का 30%, हमने कहा यस। 200 बेटा कॉमन ले लेते हैं, अगेन क्या बचेगा 1 माइनस थर्टी परसेंट या पॉइंट थ्री जीरो। अगेन ये क्या बन गया सर, 200 हमारा इंटरेस्ट है और 1 माइनस टी है। तो अब बताइए नेट इंटरेस्ट कॉस्ट आपने कैसे निकाल ली। अगेन सर अगर हम नेट इंटरेस्ट कॉस्ट की बात करें तो ये हमारे पास इस तरीके से निकल गई। अब बताइए बेटा कैसा लग रहा है अब आपको, समझ में आया है पहले यहां तक अभी आपको? Have you got this concept? सबसे पहले बेटा ये मैंने कैसे करा है सारा का सारा, मैंने आपको क्या बोला, कॉन्सेप्ट समझना है बेटा, लॉजिक समझना है, रट्टा बिल्कुल नहीं मारना। हमें तो कॉन्सेप्ट पे फोकस करना है, हम कोई रट्टे वाले बाज नहीं है कि रट्टा मार लो हाँ बस होता है, नहीं, हमें समझना है ऐसा क्यों हुआ, वाई it is there, है ना। चलो अब अगर मैं इसको प्रॉपर तरीके से लिखूं तो हम यहां पर थे बेटा, तो हमने अभी तक लिखा कॉस्ट ऑफ डेट हमारे पास क्या करता है, इंटरेस्ट पे करना है इनको, इनको इंटरेस्ट पे करना है, इंटरेस्ट फेस वैल्यू या लोन अमाउंट पर होगा, interest is charge against profit. अब जो नया पॉइंट है वो क्या हमने बताया, हम यहां पर कहते हैं इंटरेस्ट क्रिएट्स टैक्स सेविंग। भाई इंटरेस्ट जो है वो मेरे लिए एक खर्चा है और उस खर्चे पर मेरी बेटा टैक्स की सेविंग होती है, उस खर्चे पर हमारी टैक्स की सेविंग होती है, हमारी टैक्स की बचत होती है। तो इसका मतलब अगर हम आपसे बोले नेट इंटरेस्ट कॉस्ट कितनी, तो नेट इंटरेस्ट कॉस्ट हमने निकाली सर जो भी इंटरेस्ट है आप उसे वन माइनस टी से मल्टीप्लाई कर दें। और अगर हम यहां पर लिखें तो यहां पर हम लिख देंगे where T is equal to your tax का रेट। आपका जो टी है बेटा वो टैक्स का रेट बन जाएगा। कैसा लग रहा है अब आपको? बोलो जी। पहले बेटा यहां तक समझ में आया? निशा कह रही है टैक्स बचाने का फायदा क्या? बेटा टैक्स बचाकर आपका पैसा बच गया ना, your money is saved भाई, वरना आपको पूरे पैसे देने थे, अब आपका पैसा बच गया तो आपकी एज अ ऑर्गेनाइजेशन फायदा हो गया ना बच्चा। चलो अब एक काम करो, पहले फटाफट से ये कॉपी कर लो। ये कॉपी कर लिया आप सबने? हाँ जी ये कॉपी कर लिया, बोलो जी बोलो। Is this done, is this done? बेटा ये तो मैंने बोला ही था, साथ साथ आप कॉपी कर लेना। ये तो मेरे ख्याल से हो गया होगा कॉपी। यस सर ये हो गया, बहुत बढ़िया। चलो ये आपने अगर कॉपी कर लिया है, बहुत ही बढ़िया। तो अब आप जल्दी से ये एग्जाम्पल नोट करो, उसके नीचे जो आपने कॉपी करा बेटा उसके नीचे एग्जाम्पल नोट करो ताकि याद रहिए टैक्स सेविंग का फंडा क्या था। हाँ जी बेटा ये नेट इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट लिख दिया भविष्य, भविष्य शर्मा। हाँ जी बेटा बिल्कुल ठीक है प्रशांत, मैंने भी वही करा है बेटा आपका, मैंने शॉर्टकट बना दिया I one minus T करके, मैंने बेटा उसका शॉर्टकट बना दिया बस आपका। बेटा अभी उसकी बात हम बाद में करेंगे एकता बच्चा, उसकी बात हम आगे वाले चैप्टर में करेंगे, धीरे धीरे करेंगे ना बेटा, धीरे धीरे करेंगे बेटा, एक साथ नहीं ना बेटा। इंटरेस्ट आपको कम पे करना पड़ा ना, इंटरेस्ट आपको कम पे करना पड़ा बेटा। अल्टीमेटली इससे क्या होगा, आपका जो अर्निंग पर शेयर है, जो हमें शेयर होल्डर की वेल्थ है, वो ज्यादा हो जाएगी। वो कैसे ज्यादा होगी अभी आगे सीखेंगे, ठीक है ना निशा बेटा। बात तो वही है ना, देखो ऐसे समझो, ऐसे समझो, मेरी बात समझना आप। निशा, मिलिंद और यहां पर भी कई बच्चे हैं जो मेरे से डाउट पूछ रहे हैं यूट्यूब पर भी। बेटा आप जरा ध्यान से सुनना, ठीक है, कॉपी करते रहो, मेरी बात सुनते रहना, आपको समझा देता हूं मैं, कोई बात नहीं, कंफ्यूजन होते हैं, कोई इशू नहीं है। आप ना पहले यहां पर कॉपी करते रहो, मैं आपको समझा देता हूं। अब सुनो बेटा, एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ जरा, मुझे एक बात बताओ, आपको ना दो सामान लेने हैं, you have to buy two items, ठीक है। एक आइटम थोड़ी सस्ती है और एक आइटम महंगी है, दोनों का काम सेम है, दोनों का इस्तेमाल बिल्कुल सेम है, यूज दोनों ने बिल्कुल सेम होना है। जैसे अगर मैं पेन की बात करूं, आपके पास ऑप्शन है, आप टेन रुपीज वाला पेन लो या आप फाइव रुपीज वाला पेन लो, काम तो दोनों एज अ पेन ही करेंगे ना, आप अल्टीमेटली लिख पाओगे उससे, यस और नो। तो आप कौन सा पेन लेना चाहोगे?
ऑब्वियसली सर हम सस्ता वाला पेन लेना चाहेंगे क्योंकि काम तो दोनों ने अल्टीमेटली सेम करना है। हाँ, बाकी कई बच्चे कहेंगे नहीं हम तो दस वाला लेंगे, हम तो पचास वाला, हम दो सौ वाला भी लेंगे। बेटा ले तो कोई भी सकते हो, ले तो आप कोई भी सकते हो, बट हर कोई चाहेगा अपनी कॉस्ट को ऑप्टिमाइज करना। भाई जब सेम ही काम सारी चीजें कर रही है तो we will go for a cheaper option, जहां पर सस्ता मिले। तो सेम में बेटा यहां पर है, पैसा तो हम कई सोर्सेज से ले सकते हैं, हम इक्विटी से भी ले सकते हैं, प्रेफरेंस से भी ले सकते हैं, डेट से भी ले सकते हैं, बट एज अ ऑर्गेनाइजेशन मुझे अपनी मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न या टोटल कॉस्ट को मिनिमाइज करना है, तो मैं सस्ते ऑप्शन पे जाना पसंद करूंगा या नहीं करूंगा, बताओ जरा मुझे। मैं जाना पसंद करूंगा? यस सर। तो इस केस में मुझे यह देखना पड़ेगा ना डेट को मुझे कितना देना पड़ रहा है, डेट की वजह से मुझे कितना है, तो ये डेट की कॉस्ट हो गई। अब मैं इसको कंपेयर करूंगा, भाई देखो हम कह रहे हैं इंटरेस्ट दिया, बिल्कुल दिया, बेटा बताओ अगर डेट से पैसा नहीं लेंगे तो पैसा या तो प्रेफरेंस से लेंगे या इक्विटी से लेंगे। भाई देना तो उन्हें भी पड़ेगा ना, ऐसा तो नहीं है उनको बिना दिए मेरा बिजनेस चलता रहेगा, देना तो उन्हें भी पड़ेगा। तो देना तो मुझे इंटरेस्ट भी है, प्रेफरेंस डिविडेंड भी है, इक्विटी का भी है, बट किसको सबसे सस्ता पड़ रहा है हम वहां से लेना पसंद करेंगे ना। तो हम यहां पर क्या कर रहे हैं, अलग अलग सबकी कॉस्ट निकाल रहे हैं, अलग अलग हम सबका आइडेंटिफिकेशन कर रहे हैं। अब बात समझ में आ गई बेटा सबको, जो भी डाउट्स थे सबके? हाँ जी, अब बेटा सबको क्लियर हो गया, जो भी बच्चे थे जिन जिन का भी छोटा मोटा डाउट आ रहा था, I hope पहले अब सबका क्लियर, ऑल क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो अब जल्दी से ये एग्जांपल कॉपी करो फटाफट से, शाबाश। बेटा वहां पर आपने बहुत थोड़ा सा पार्ट समझा था केशव, यहां पर आपको बहुत डिटेल में समझना है मेरे दोस्त, यहां बहुत डिटेल में समझना है, तो धीरे धीरे समझाएंगे आपको, क्यों घबराते हो, है ना। चलो I guess यहां तक सबने कॉपी कर लिया, ऑल सेट है बेटा यहां तक का मामला, ऑल सेट है यहां तक का मामला, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अब मैं इसका थोड़ा और आगे चलता हूं, चले बेटा आगे, अब और दिमाग लगाएं थोड़ा सा। Are you ready guys, are you ready? Ready? चलो अब मैं चलता हूं थोड़ा सा और आगे, और दिमाग लगाते हैं इसके अंदर। अबे अभी तो शुरू हुआ है टॉपिक, अब तो बेटा मजा आना शुरू होगा। चलो अब मैं एक और एग्जांपल बनाता हूं, अब एक और धांसू एग्जांपल, भाई साहब मतलब दिल खुश हो जाएगा एग्जांपल सुन के। चलो अब जरा सुना, अरे करवाएंगे बेटा, पहले समझ तो ले। यश कह रहा क्वेश्चन करवा दो, बेटा पहले कॉन्सेप्ट तो समझ, क्वेश्चन भी करवाएंगे, कल करवाएंगे और मंडे को करवाएंगे क्वेश्चन। आज तो भी कॉन्सेप्ट ही चलेगा, अभी तो कॉन्सेप्ट ही नहीं आता मेरे लल्लू लाल, पहले कॉन्सेप्ट तो समझ, ठीक है। चलो अब जरा समझो, देखो अब जो मैं एग्जाम्पल देने वाला हूं ना, इसका वास्तविक जीवन से कोई रिश्ता नाता नहीं है, पहले समझ लेना, इसका वास्तविक जीवन से कोई रिश्ता नाता नहीं है। तो ऐसे मत समझ लेना कि ये बात सच है यार, ऐसे ही कर लेते हैं, ना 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 ना, पहले बता रहा हूं, अब जो मैं एग्जाम्पल देने वाला हूं इसका वास्तविक जीवन से कोई संबंध नहीं है, तो ऐसा करके मुझे कोई भी परेशान ना करे या कोई भी मेरे को परेशान ना करे, ठीक है ना। हाँ चलो आ जाओ जरा, अब हम चलते हैं बेटा अगले एग्जाम्पल पर। अगला एग्जाम्पल हम बात कर रहे हैं, हमारे पास दो बच्चे, एक निखिल है और एक सौरभ है। हमारी क्लास में दो बच्चे दिख रहे हैं मेरे को pw में, एक निखिल और एक सौरभ, ये दो बच्चे हैं प्यारे प्यारे से। आइए आज हम इनके नाम को अमर कर देते हैं, निखिल और सौरभ, एकदम से मस्त है ना। चलो आइए बेटा निखिल और सौरभ की अब हम बात करते हैं। तैयार हो बेटा मेरे सारे सारे बच्चे? चलो आइए आइए आइए, है ना, चलिए आइए बेटा आइए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से बात करते हैं निखिल और सौरभ। मुर्तजा कह रहा है गए बेचारे ये दोनों के दोनों, इनका क्या ही होगा, कुछ नहीं होगा नालायक, सुन ले। हाँ चलो आइए बेटा, निखिल और हमारे पास कौन था, मैंने दूसरा नाम कौन सा लिया था, सौरभ। हाँ सौरभ सौरभ। चलो देखो बेटा, ये हूं मैं, ये कौन है आपके Sunil Sir, ठीक है, ये Sunil Sir है। मैं फोटो बना दूं अपनी, भाई मेरी ड्राइंग पे मत जाना, ये देखो ये मैं हूं, अच्छा बच्चा सा एकदम बड़ा बढ़िया सा बच्चा, दिख रहा है, ये मेरी फोटो दिख रही है मेरी प्यारी सी एकदम नौने वाले बच्चे वाली, है ना। भाई ड्राइंग पे मत जाना, भावनाओं को समझना भाई, भावनाओं को समझना मतलब ऐसे मत करना कि यार ये Sunil Sir हैं, ऐसे नहीं, ठीक है ना। चलो अब यहां पर आता है हमारा सबसे पहला बच्चा निखिल। आज हम पहले निखिल की बातें करेंगे, ठीक है। ये हमारा निखिल, ये हमारा योयो बच्चा, योयो मतलब आज के जमाने का मॉडर्न, स्पाइक्स रखे हुए लौंडे ने एकदम मस्त, है ना, स्पाइक्स रखे हुए लौंडे ने एकदम मस्त, है ना। चलो ये हमारा निखिल और ये मैं, ठीक है। अब ना देख निखिल, थोड़ी पर्सनल बातें कर रहा हूँ, सॉरी यार, ठीक है निखिल, तेरी मैं जो तू कल मेरे को बात, कल तूने मेरे को रात को बताई बात कर रहा था ना मेरे से फोन पे, अब मैं वही बातें कर रहा हूँ, तो देख प्लीज थोड़ा सा पर्सनल है, ठीक है, मतलब वो बुरा मत मानियो, देख तो बच्चों को समझाना है तेरे दोस्तों को, ठीक है, तो don't take it, ठीक है। चलो देखो निखिल ना थोड़ा परेशान था कल, कल ये बहुत परेशान था। निखिल कहता है सर मेरी ना, मेरी निखिल की एक सहेली है, निखिल की एक सहेली है, समझ गए, ये है बेटा निखिल की सहेली, और कोइंसिडेंटली उसका हैप्पी टू you birthday है जी, समझ रहे हो, ये निखिल की सहेली और उसका हैप्पी टू you birthday है जी, एचबीटी हैप्पी बर्थडे, देख लो बेटा हैप्पी बर्थडे।
अब निखिल को इसको क्या देना पड़ेगा बताओ हैप्पी बर्थडे पर? निखिल को अपनी सहेली को क्या देना पड़ेगा? इसको गिफ्ट देना पड़ेगा। अब इसको गिफ्ट देना है निखिल को अपनी सहेली को। अब निखिल बड़ा परेशान, निखिल का फोन आया, sir Sunil sir, Sunil sir मुझे ना समझ नहीं आ रहा यार, मैं अपनी अपनी सहेली को गिफ्ट क्या दूं, मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहा। मैंने कहा गिफ्ट क्या दूं, ये तेरा डाउट है? कह रहा नहीं सर समझो ना बात को। अरे सर कैसे बताऊं मैं आपको, मतलब मैं क्या ही बताऊं, मतलब आप भावनाएं समझो ना, ब्रो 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 वाली फीलिंग। मैंने कहा हाँ ब्रो बोल। कह रहा है सर थोड़ा ना इस बार बजट टाइट है, मतलब you understand budget इस बार टाइट है थोड़ा सा, सर प्लीज कुछ कुछ क्या दूं, मेरे को समझ नहीं आ रहा। मैंने कहा निखिल चल देख तेरा दोस्त है, तू अपना ही है, अपनी क्लास का बच्चा है, अपना ही अपना ब्रो ब्रो अपना ब्रो ब्रो है ना। तो निखिल कहता है, मैंने कहा चल निखिल एक काम कर, तू टेंशन मत ले, मैं तुझे क्या दे देता हूं, मैं तुझे दे देता हूं लोन, समझ रहे हो। मैंने निखिल को दे दिया लोन। कितने का लोन? चलो हमने निखिल को दो हजार रुपए दे दिए। मैंने बेटा निखिल को क्या दिए? दो हजार रुपए दिए। क्या पहले बेटा बात समझ में आ गई? अब निखिल ने दो हजार रुपए लिए और जाने लगा, कहता thank you sir, thank you sir, thank you sir, मैं चला। जैसे ही आगे चला मैंने कहा ओ ओ निखिल कित्थे चलिए हुण, कित्थे चलिए, इधर आइए इधर आइए इधर आइए। कहता क्या हुआ सर, क्या हुआ? मैंने कहा निखिल अरे मेरे बाबू बेटा एक बात बता, मैं तुझे financial management पढ़ा रहा हूं और तू मेरा ही काटने में लगा है, मेरा ही बकरा बनाने में लग गया तू। कहता सर क्या हुआ? मैंने कहा तुझे समझाया था नलायक, जो भी इंटरेस्ट, जो भी लोन पर पैसा जाएगा, जो डेट पर पैसा जाएगा, उस पर क्या पे करना पड़ेगा? ओ सर इंटरेस्ट की। मैंने कहा हाँ भाई। कहता सर आप बताओ इंटरेस्ट। मैंने कहा चले काम कर, तू अपना है, अपने तो अपने होते हैं, चल तू मुझे इंटरेस्ट दे दे, कितने का ले ले इससे भाई से इंटरेस्ट बताओ। चलो मैंने कहा तू मुझे सौ रुपए का इंटरेस्ट दे दियो, तू मुझे सौ रुपए का इंटरेस्ट दे दियो। निखिल कहता है चलो sir deal done, all done, let's close the deal. मैंने कहा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बताओ बेटा। अब निखिल को अपनी सहेली का बर्थडे मनाने के लिए दो हजार रुपए मिल गए, जिसके बदले इसे सौ रुपए का कॉस्ट पे करना पड़ेगा एज अ इंटरेस्ट। ठीक है, चलो अब जरा मुझे बताओ निखिल के लिए लोन की कॉस्ट बेटा कितनी हो गई?
लोन की कॉस्ट अगर निखिल अपनी परसेंटेज टर्म्स में निकालेगा कि उसे कितना कॉस्ट पड़ा, तो बेटा बताइए परसेंटेज में, लल्लू लाल मेरे परसेंटेज में, हाँ परसेंटेज में कितना, तो बताइए निखिल क्या बोलेगा, सर मैंने आपको पे करने हैं सौ रुपए और बदले में आपसे मुझे मिले दो हजार रुपए। तो अगर हम परसेंटेज के लिए सौ से मल्टीप्लाई करें तो सब बच्चों ने जवाब दे दिया है technically it's a five percent cost. Do you all agree? Technically it's a five percent cost. हमने कहा यस सर, यस सर, वाह सर, वाह सर। तो बताइए अगर मुझे किसी भी चीज की कॉस्ट की परसेंटेज निकालनी है तो हम कॉस्ट परसेंटेज कैसे निकालते हैं? बेटा इसका एक सिंपल सा आंसर है, सिंपल सा डायलॉग क्या है, क्या पे करा भाई निखिल ने, क्या पे करा बताइए जरा। निखिल ने बेटा सौ रुपए पे करे वर्सेस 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 बताइए बेटा क्या रिसीव करा, तो बताइए जरा निखिल ने बेटा क्या रिसीव करा अपने पास, बताइए जरा, बताइए मुझे निखिल ने क्या रिसीव करा, दो हजार रुपए। तो टेक्निकली अगर हम यहां पर देखें तो निखिल ने पे करे सौ रुपए वर्सेस मिले दो हजार रुपए और परसेंटेज वाइज it's a पांच परसेंट। क्या बेटा पहले इतनी बात समझ में आई है? तो दोस्तों अगर हमें अपनी कॉस्ट का परसेंटेज निकालना है तो हमारे पास कॉस्ट का परसेंटेज निकालने का कॉन्सेप्ट एकदम रेडी हो गया है। बताइए जी, anyone have any doubt in this part? पहले तो बताओ जी। तो अब आपसे कोई पूछे कि भाई आपके पास जो कॉस्ट है वो आपकी कैसे निकलेगी, तो अब आपको समझ में आ गया पहले क्या पे करा वर्सेस क्या रिसीव करा, जल्दी से बता दीजिए। क्लियर है? चलो अब पहले इतने का कॉन्सेप्ट हम बना लेते हैं। <clears throat> चलिए बेटा अब देखिएगा, सबसे पहले अगर आपको यह बात क्लियर है तो आप मुझे बताइए अगर हमें निकालना है कॉस्ट ऑफ डेट, यानी कि बच्चा हमें कैलकुलेट करना है केडी, तो बताइए केडी कैसे निकलेगा। अब थोड़ा लॉजिकली बात करते हैं, कॉन्सेप्चुअली बात करेंगे, पहले तो हमने एक जनरल बात करा, ठीक है। तो बताओ बच्चा सबसे पहले क्या पे करा, तो बताइए हम जो पे करेंगे वो क्या पे करेंगे डेट वाले लोगों को, तो हम पे करेंगे दोस्तों इंटरेस्ट, हम पे करेंगे बेटा इंटरेस्ट। बट रुको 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 सर, क्या हुआ क्या हुआ? अरे सर अभी तो आपने सिखाया था इंटरेस्ट तो टैक्स बचाता है, तो टेक्निकली मेरी जो कॉस्ट होगी वो तो ये वाली होगी। क्या बेटा बात समझ में आई? तो हमारी जो कॉस्ट है वो तो इंटरेस्ट वन माइनस टी है, वो तो इंटरेस्ट वन माइनस टी है। क्या पहले बेटा यहां तक की बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। बदले में क्या मिला? बदले में आया लोन का अमाउंट, बट हम उसको यहां पर बोलेंगे पी जीरो। तो बेटा कॉन्सेप्चुअली फॉर्मूला वाइज हमारे पास बन जाएगा I one minus T divided by आपके पास आ गया पी जीरो। सर अब ये क्या क्या है? तो मैंने कहा आइए जरा इसकी पहले टर्मिनोलॉजी लिख लेते हैं। तो टर्मिनोलॉजी की बात करें तो यहां पर सबसे पहले आया आई, तो आई तो बन गया हमारा इंटरेस्ट, फिर न्यूमरेटर में है टी, टी हमारे पास हो जाएगा दोस्तों हमारा टैक्स रेट। अब एक नया नाम आ गया बेटा पी जीरो, अब एक नया नाम आ गया पी जीरो। सर ये पी जीरो क्या है, अब थोड़ा इसके बारे में गाइड कर दो। तो मैंने कहा चलिए अब हम आपके साथ चलते हैं आपके पी जीरो वाले पॉइंट पर। तैयार बेटा? चलो अब जरा सोचो, मेरे साथ साथ थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे बेटा यहां पर। देखो जब भी कोई सिक्योरिटी इशू होती है तो सबसे पहले उस सिक्योरिटी का एक फेस वैल्यू होता है। There is a face value to which a security is issued. बताओ जरा बताओ, there is a face value for which the security is issued. Do you agree with this? है ना, फेस वैल्यू होता है। अब there is a probability या पॉसिबिलिटी, या तो मैं उसे प्रीमियम पर इशू करूंगा, अगर मैंने उसे प्रीमियम पर इशू करा तो ये जुड़ जाएगा, अगर मैंने डिस्काउंट पर इशू करा तो वो हमारी फेस वैल्यू में से बेटा कम हो जाएगा। I hope पहले बेटा इतनी बात समझ में आ गई भाई, या तो वो चीज हमारे प्रीमियम पर है या वो चीज हमारे डिस्काउंट पर है, एज the case में भी वो बेटा हमारे पास आ गया। तो यहां से तीनों को एडजस्ट करके मेरे पास क्या निकल जाएगा बेटा, तीनों को एडजस्ट करके मेरे पास आ जाएगा issue price. We will have our issue price with us. कोई डाउट है बेटा यहां तक? Any doubt up to this level? बताओ बच्चा, एनी डाउट अभी तक? अब एक बात का ख्याल रखना है कि प्रीमियम या डिस्काउंट इन दोनों में से कोई एक ही आएगा, या तो प्रीमियम होगा या डिस्काउंट, दोनों में से कोई एक, दोनों एक साथ नहीं आएंगे। ठीक है बच्चा, चलो और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं बेटा।
चलिए और आगे बढ़े तो अब बताइए, जरा सोचिए, जब मैं सिक्योरिटी मार्केट में इशू करूंगा तो उसके बदले मुझे बेटा वहां पर ब्रोकरेज पे करनी पड़ेगी, स्टैंप ड्यूटी पे करनी पड़ेगी सरकार को, मेरे को और फीसेस पे करनी पड़ेगी, listing fees etcetera etcetera etcetera, कई सारे प्रकार के चार्जेस पे करने पड़ते हैं, है ना, एसटीटी ये वो जो भी बच्चे आप कह रहे हो, ये सारे जो चार्जेस हैं बेटा हमने इन सबको कंसोलिडेट कर कर एक वर्ड बोल दिया और उसका नाम रख दिया फ्लोटेशन कॉस्ट। हमने बेटा क्या नाम रख दिया? Flotation cost. Flotation cost का मतलब सिक्योरिटी को फ्लोट करवाना, फ्लोट करवाना मार्केट में लॉन्च करना, मार्केट में इशू करवाना। तो ये खर्चा हमारा इसमें से बेटा माइनस हो जाएगा क्योंकि ये खर्चा तो हमें पे करना है। अब जो बच गया वो फाइनली क्या होगा बेटा, वो वाला पैसा है जो कंपनी को रिसीव होगा, ये वो पैसा है जो कंपनी को हाथ में मिलेगा इन हैंड। तो बेटा हमने इसका नाम क्या रख दिया, हमने इसका नाम रख दिया नेट प्रोसीड्स। क्या पहले दोस्तों बात समझ में आ गई? हमने इसका नाम रख दिया बेटा नेट प्रोसीड्स। I hope पहले बेटा बात समझ में आ गई। तो बस ये जो पी जीरो है बेटा यही होगा। सबसे पहले हमें हमेशा ढूंढना पड़ेगा कि भाई हमारे पास हमें क्या मिल जाए, हमारे पास हमें मिल जाए हमारे नेट प्रोसीड्स, पहला ऑप्शन। अगर नेट प्रोसीड्स ना मिले तो इसकी जगह फिर हम प्रेफर करेंगे कि हमारे को मार्केट वैल्यू मिल जाए, या अगर ये भी नहीं मिले तो हमें इशू प्राइस मिल जाए, दोनों में से कुछ भी मिल जाए। और अगर ये भी ना मिले तो लास्ट ऑप्शन हम देखेंगे कि हमें बेटा क्या मिले, फेस वैल्यू मिले। I hope दोस्तों पहले यहां तक की बात समझ में आई है। जब हम ये वाली कैलकुलेशन करते हैं तो कई बार हम इशू प्राइस की जगह अपने पास मार्केट वैल्यू भी वर्ड यूज कर लेते हैं। अब बताओ जरा यहां तक की बात समझ में आई है बेटा? फ्लोटेशन कॉस्ट आपको बताया इशू करने की कॉस्ट होती है। भाई हमें अपने डिबेंचर्स को, बॉन्ड्स को, किसी भी चीज को इशू करना है या मुझे लोन लेना है तो बैंक मुझसे प्रोसेसिंग फीस के नाम पर एक चार्जेस लेगा अपने, तो वो आपके फ्लोटेशन कॉस्ट में आ गए। अब आपको समझ में आ गया बेटा? I hope पहले अब आपको समझ में आ गया। और ये मुझे पे करना पड़ेगा इसलिए माइनस हुआ। I hope everyone is clear up to this level. पहले तो बता दो बच्चा, everyone is clear up to this level? कोई डाउट शाउट किसी को? कोई डाउट शाउट बेटा किसी को?
चलो बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो जी, आज के लिए अभी इतना ही करते हैं, आज के लिए अभी हम इतना ही कर रहे हैं, ठीक है। ये आपने नोट करना है बेटा। अब ध्यान से सुनिएगा जो मैंने आपको सबसे पहले बताया था बेटा, मंडे से, मंडे से मैं आपके साथ एक तो सुबह मिलने वाला हूं एट टू नाइन थर्टी, और फिर एक से तीन बजे मिलने वाला हूं। ये कॉन्टिन्यूएशन में चलेगा, है ना। हाँ बेटा हुसैन, हो सकता है, इसलिए मैंने बोला कि अगर वो नहीं होगा तो आप मार्केट वैल्यू या फिर इशू प्राइस ले लेना, ठीक है बच्चा, अगर क्वेश्चन में ना गिवन हो। मैं पहले मिलूंगा सुबह आठ से साढ़े नौ, फिर हम मिलेंगे एक से तीन। मैं उम्मीद कर रहा हूं अब यहां तक की बात समझ में आ गई। आज कोई होमवर्क नहीं है, होमवर्क बेटा मंडे से देना शुरू करूंगा। होमवर्क आपको मंडे से देंगे जब हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपके साथ करेंगे। तो मंडे से अब हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी स्टार्ट कर देंगे, न्यूमेरिकल स्टार्ट कर देंगे और सारा काम करेंगे। ऑलराइट, ऑलराइट दोस्तों, मैं उम्मीद कर रहा हूं अब आपको सारी चीजें आज अच्छे से समझ में आ गई हैं। तो आ गई हैं तो भाई मतलब देख लो यार, मैं क्या ही बोलूं, है ना, मैं क्या ही बोल सकता हूं, ठीक है। चलो thank you so much दोस्तों, bye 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 and and पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो, क्योंकि अंत में सिर्फ पढ़ाई काम आओगी बेटा, और कुछ भी काम नहीं आना, ठीक है। चलो दोस्तों, bye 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 bye.